नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूँ आप सबका दोस्त और होस्ट जय सिंह। वैसे तुम लोग ये लाइन सुन के पक गए होगे ना, मतलब नमस्कार स्वागत है आप सभी का, मैं हूँ आप सबका दोस्त और होस्ट जय सिंह। नमस्कार स्वागत है आप सभी का, मैं हूँ आप सबका दोस्त जय सिंह। नमस्कार स्वागत है आप सभी का, मैं हूँ आप सबका दोस्त। मैं ऑफिशियली इस चैप्टर को लास्ट चैप्टर मान रहा हूँ और सॉरी थोड़ा सा दिक्कत है, <clears throat> दिक्कत मतलब अभी सही हो जाएगी पढ़ाते पढ़ाते। पढ़ाना एक नशा है और जब आदमी नशा करता है तो उसे रिलैक्स मिलता है, तो मैं जब पढ़ाता हूँ तो मुझे भी बड़ा शांति मिलती है। बस एक चीज़ कहना चाहेंगे कि आज का जो चैप्टर होगा बहुत ही बेहतरीन चैप्टर होने वाला है और इस चैप्टर में आप एक बात ध्यान से समझेंगे कि जो बताऊंगा, जितना बताऊंगा वो हंड्रेड परसेंट ट्रूथ है, क्योंकि आपने अगर कहीं से स्ट्रक्चर ऑफ एटम पढ़ा है तो कंफ्यूजन हो सकता है। मैंने वेरीफाइड किया है बहुत स्टैंडर्ड बुक से, अपने टीचर से जिनसे मैं पढ़ा हूँ या जिनका आप नाम जानते हो, जिनकी आप किताबें पढ़ते हो। तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आराम से ट्रस्ट करके पढ़ते जाना है। जो बताऊंगा याद करना है, उसे तुम्हें याद करना ही पड़ेगा। दूसरा कोई तरीका नहीं मेरे भाई, दूसरा कोई भी तरीका नहीं है। आपको याद करने का दूसरा कोई तरीका नहीं है। यानी कि मेरे भाई, यानी कि मेरे भाई, आपको जब बोला जाए कि ये है तो आपको मानना ही पड़ेगा। ठीक है भैया। स्ट्रक्चर ऑफ एटम में हम लोग पूरे एटम की स्ट्रक्चर पढ़ते हैं, लेकिन आपको थोड़ा सा अजीब लगेगा कि सर स्ट्रक्चर ऑफ एटम में पहले आप सर एटम बताओ, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन बताओ, सर क्या बात कर रहे हो, सर कैसे पढ़ा रहे हो, ये कैसे समझ में आएगा हमको? सब समझ, क्योंकि मैं पढ़ाता ही ऐसे हूं, मैं मान के चलता हूं इलेवेंथ का बच्चा होता है तो भी मैं उसको भी ऐसे ही पढ़ाता हूं। उसका रीजन है कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है वो है क्वांटम नंबर, और सबसे टफ जो टॉपिक है वो है क्वांटम नंबर। बाकी सभी याद करने वाली चीज़ें, बाकी सारे एक्सपेरिमेंट आपको पता ही है कि कैसे याद करते हैं। सारे एक्सपेरिमेंट्स के बारे में नहीं पढ़ना है, ना ही सीखना है, ना ही जानना है। ठीक है भैया, तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। <clears throat> ठीक है, आज मैं बहुत सारा क्वेश्चन लेके आया हूं, लगभग लगभग मेरे पास 32 के आसपास क्वेश्चंस हैं। तो मैं दोस्तों आप लोगों को कुछ कराऊंगा, कुछ दूंगा होमवर्क, क्योंकि मैं लिख के क्वेश्चन कराने में ज़्यादा बिलीव रखता हूं। तो जो टुडेज गोल है क्वांटम नंबर्स, क्या है? क्वांटम नंबर्स हैं।
चार टाइप के क्वांटम नंबर्स पढ़ेंगे। <clears throat> कितने टाइप के? चार टाइप के क्वांटम नंबर पढ़ेंगे। ये बात ध्यान से समझ लेना। कितने टाइप के? चार टाइप के क्वांटम नंबर्स पढ़ेंगे। अब दिमाग में आता है यार कि क्वांटम नंबर होते क्या है, बहुत आराम से समझने की कोशिश करिएगा। दिमाग में आता है कि क्वांटम नंबर क्या होते हैं, आखिर ये क्या है, क्वांटम नंबर क्या है, व्हाट इज क्वांटम नंबर? नहीं मेरे को तुम बताओ क्या है क्वांटम नंबर, मेरे को तुम बताओ कि क्वांटम नंबर क्या है, क्या है ये क्वांटम नंबर, क्वांटम नंबर क्या चीज है, क्या है, क्या बला क्या है ये, बला क्या है भाई, क्या है? तो सुनो मेरे भाई, आपको एक कहानी बताता हूँ। <clears throat> सबसे लंबी बिल्डिंग का नाम तो सुना होगा, दुबई में है, सऊदी अरेबिया में है। हाँ सऊदी अरेबिया के दुबई में, हाँ ऐसे कुछ, बुर्ज खलीफा बिल्डिंग का नाम है बुर्ज खलीफा। खलीफा की देखो स्पेलिंग भी नहीं लिख पा रहा हूं, खलीफा, बुर्ज खलीफा एक बिल्डिंग है, बहुत लंबी सी बिल्डिंग है, ऐसे करके बिल्डिंग है। आपको भी इसके बारे में पता होगा। <clears throat> क्यों नहीं पता? पता होना चाहिए था। सबसे लॉन्गेस्ट बिल्डिंग में से है, ठीक है भाई, होगा। अपने को क्या करना। देखो बुर्ज खलीफा नाम से तुम घबराना नहीं, क्योंकि इसमें कई ऐसे नाम हैं, मतलब सुनते ही आप लोग डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। समझदार होंगे तो समझ गए होंगे, नहीं समझदार हैं तो पढ़ते हैं। इसमें एक रूम नंबर बुक किया गया, मैंने बोल दिया कि ट्रिपल सिक्स या सिक्स सिक्सटी नाइन, मैं बोल दिया <clears throat> एक नंबर बुक किया गया इसमें सिक्सटी नाइन सिक्सटी नाइन। तुमने कहा सिक्सटी नाइन सिक्सटी नाइन का मतलब क्या है कि सिक्सटी नाइन्थ फ्लोर है और सिक्सटी नाइन्थ रूम नंबर है। एक रूम नंबर है पहला, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? फ्लोर रिप्रेजेंट कर रहा है। फ्लोर नंबर कितना है? फ्लोर नंबर है सिक्सटी नाइन्थ <clears throat> और डबल रूम है। कैसा है? डबल रूम है, कपल रूम या डबल रूम बोल दो, यानी कि दो लोग हैं। और उनके पास मुझे, उनके पास मुझे पिज्जा डिलीवरी करनी है। क्या करनी है? पिज्जा डिलीवरी करनी है। कहां से? इंडिया से डिलीवरी करनी है। तो सोचो इंडिया से अगर डिलीवरी करनी है तो सबसे पहले मैं कहां जाऊंगा? सऊदी अरेबिया में जाऊंगा। कहां जाऊं? बहुत आराम से कहानी सुनना, तभी तुमको समझ में आएगा क्या बोल रहा हूं, पता होना चाहिए। कहां है सऊदी अरेबिया? गूगल किया, ठीक है, सऊदी अरेबिया बड़ा कंट्री है।
फिर मैं दुबई सर्च किया, पता चला कि बुर्ज खलीफा दुबई में, मान लो सऊदी अरेबिया के दुबई शहर में है, और दुबई के अंदर बुर्ज खलीफा है, बिल्कुल सही बात, बुर्ज खलीफा सर, अच्छी बात। और बुर्ज खलीफा में आपको पता होना चाहिए कि किस फ्लोर पे है, फ्लोर नंबर 69 और रूम नंबर 69, तब जाके वहाँ तक आप पहुंचोगे। उसी प्रकार, उसी प्रकार किसी भी एटम के बारे में अगर तुम्हें जानना है, किसी भी इलेक्ट्रॉन के बारे में तुम्हें जानना है, तो तुम्हें एक प्रोसेस से होके गुजरना पड़ेगा। इलेक्ट्रॉन कहाँ है उनको जानने के लिए तुम्हें एक प्रोसेस से होकर गुजरना पड़ेगा, जिसके बारे में तुम्हें सऊदी अरेबिया के बारे में पढ़ना है, दुबई के बारे में पढ़ना है, बुर्ज खलीफा के बारे में पढ़ना है, फ्लोर 69 के बारे में पढ़ना है और रूम नंबर 69 के बारे में पढ़ना है। मतलब कोई हाइपोथेटिकल नंबर है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं और क्वांटम नंबर के बारे में बात करते हैं। बहुत ही आराम से, बहुत ही इत्मीनान से पढ़ने की कोशिश करिएगा, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। <clears throat> ठीक है भैया, एक सेकंड, ठीक है भाई, चलिए। अगर मैं क्वांटम नंबर की बात करूँ, किसकी बात करूँ? क्वांटम नंबर्स की बात करूँ। क्वांटम नंबर्स एक प्रकार के नंबर हैं जो किसी भी एटम के बारे में लोकेशन देते हैं। क्या करते हैं? एटम के बारे में लोकेशन देते हैं। और हम आपको बता दें कि चार तरीके से क्वांटम नंबर आपको पढ़ने हैं और इनके नाम सबसे पहले तो याद होने चाहिए। पहला, <clears throat> प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, जिसे हम स्मॉल एन से रिप्रेजेंट करेंगे। दूसरा, पहले नंबर पे है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, दूसरे नंबर पे है एजीमुथल, मुथल नहीं है बेटा, एजीमुथल क्वांटम नंबर, जिसे हम लोग स्मॉल एल से रिप्रेजेंट करेंगे। तीसरा है magnetic quantum number, magnetic quantum number, जिसे हम लोग एम से रिप्रेजेंट करेंगे। और चौथा है स्पिन क्वांटम नंबर, जिसे हम लोग स्मॉल एस से रिप्रेजेंट करेंगे।
पहला सवाल मैं आपसे पूछूँगा कि क्वांटम नंबर्स क्या रिप्रेजेंट करते हैं। क्वांटम नंबर किसी भी एटम के बारे में एवरीथिंग बताते हैं, सब कुछ बताते हैं। जो जानना है तुम्हें वो सारी जानकारी तुम्हें मिल जाएगी। कहां पे, किस टॉपिक में? क्वांटम नंबर में। अगर क्वांटम नंबर तुम्हें पता है, क्वांटम नंबर के बारे में तुम्हें जानकारी है, तो एटम के बारे में तुम्हें जानकारी मिल जाएगी, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। क्वांटम नंबर कितने टाइप्स के होते हैं? प्रिंसिपल क्वांटम नंबर होता है, एजीमुथल क्वांटम नंबर होता है, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर होता है, स्पिन क्वांटम नंबर होता है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं, टॉपिक लगाते हैं प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। <clears throat> पहला है प्रिंसिपल। प्रिंसिपल से तुम्हें समझ में भी आ रहा होगा कि मुख्य, मेन प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। पहली बात डिनोटेड बाय, अच्छा किसने इसको डिस्कवर किया था? डिस्कवरी किसने की थी मेरे भाई? डिस्कवरी किसने की थी? किसने दिया था ये क्वांटम नंबर? बोर ने दिया था। किसने दिया था? बोर ने दिया था मेरे भाई। तो मैं एक लाइन लिख दूं कि गिवन बाय, ये भी जानकारी लिखते रहेंगे, given by, given by Bohr. Bohr एक साइंटिस्ट, ठीक है ना। Denoted by, denoted by N, और याद रखेंगे पॉजिटिव इंटीजर्स होते हैं, ये होते हैं पॉजिटिव इंटीजर्स। क्या होते हैं? पॉजिटिव इंटीजर्स, जैसे one two three four five, that's one. याद रखेंगे जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर होते हैं वो पॉजिटिव इंटीजर होते हैं, निगेटिव कभी नहीं हो सकते हैं, निगेटिव कभी भी नहीं हो सकते हैं। क्या मेरी बात समझ में आई क्या भैया? बिल्कुल। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, अगर मैं बात करूं principal quantum number represents, represents as orbit, shell, energy level. ये तीनों ही इसके नाम हैं। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर के तीन नाम और हैं। ऑर्बिट, ये किसको रिप्रेजेंट करता है? ऑर्बिट को, सेल को, एनर्जी लेवल को। तीनों ही एक ही जैसे हैं। अगर मैं बोलूं ऑर्बिट, ऑर्बिट सेकंड ऑर्बिट यानी कि एन की वैल्यू टू, सेकंड सेल बोलूं तो एन की value two, energy level second energy level बोलूं तो एन की वैल्यू टू। ठीक है भैया, चलिए आगे बढ़ो।
अगर मैं बोलूँ कि क्या बताता है ये प्रिंसिपल क्वांटम नंबर हमें क्या बताता है, क्या इससे हमें क्या पता चल सकता है, इसके बारे में हम क्या बता सकते हैं, तो ध्यान से समझना। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर बताता है साइज ऑफ एटम को। किसको बताता है? साइज ऑफ एटम को बताता। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर किसको बताता है? साइज ऑफ एटम को बताता है। याद रखना, कौन कितना बड़ा होगा ये कौन बताएगा? प्रिंसिपल क्वांटम नंबर बताएगा। बहुत आराम से देख लो। और प्रिंसिपल क्वांटम नंबर से हम लोग क्या निकाल सकते हैं? एनर्जी निकाल सकते हैं, एनर्जी निकाल सकते हैं और वेलोसिटी निकाल सकते हैं और एंगुलर मोमेंटम निकाल सकते हैं, एंगुलर मोमेंटम ईटीसी निकाल सकते हैं। ये सब हम आगे पढ़ेंगे। <clears throat> ठीक है भैया, चलो सर इतनी बात समझ में आ गई। ठीक है भैया, आगे बढ़ते हैं। Maximum electron, maximum electron in a, in a shell is two N square. <coughs> क्या हो जाएगा? टू एन स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है भैया, ये भी बात समझ में आ रही है। अब ध्यान से समझना, ये न्यूक्लियस है, ये क्या है? न्यूक्लियस। इसका जो पहला सेल होगा वो ऐसे बना दे रहा हूं, दूसरा सेल ऐसे, तीसरा सेल ऐसे, चौथा सेल ऐसे, पांचवा सेल ऐसे, छठवां सेल ऐसे। इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं ध्यान से समझना। ये एन की वैल्यू वन है, ये एन की वैल्यू टू है, ये एन की वैल्यू थ्री है, ये एन की वैल्यू फोर है, ये एन की वैल्यू फाइव है, ये एन की वैल्यू सिक्स है। न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के किनारे वाला जो पहला सेल होता है वो एन बराबर वन होगा, दूसरा एन बराबर टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा, फाइव होगा, सी होगा। इसको बोलते हैं K shell, L shell, M, N, O, P, Q, R, S, T, that's one. अभी डिस्कवरी नहीं हुई है, लेकिन फिर भी आपको ये बात पता होनी चाहिए। पहले सेल का नाम क्या है? के सेल, दूसरे का एल, तीसरे का K L M N. ABCD आती है ना, बस उसी आधार पे चलते रहो। पूछा जाएगा आपसे कि एन की वैल्यू वन हो तो कौन सा सेल होगा, एन की वैल्यू टू हो तो कौन सा सेल होगा, एन की वैल्यू फलाना हो तो क्या होगा। ऐसे करके आपसे खूब चीजें पूछी जाएँगी। चले भाई, चले भाई इसके बारे में और सीखते हैं। <clears throat> आइए तीसरी बात, याद रखें। पहले मैं यहाँ लिखूँगा value of shell, value of N. Chart important है, चार्ट इंपॉर्टेंट है। नेम ऑफ सेल, ठीक है भैया। तीसरा, परेशान एकदम ना हो, maximum electron in a cell वो होता है टू एन स्क्वायर। एन क्या होता है? नंबर ऑफ सेल होता है, ठीक है भैया। एन की वैल्यू वन रख देते हैं, एन की वैल्यू टू रख देते हैं, एन की वैल्यू थ्री रख देते हैं, एन की वैल्यू फोर रख देते हैं, एन की वैल्यू फाइव रख देते हैं, एन की वैल्यू सिक्स रख देते हैं, सेवन एट नाइन टेन आप कुछ भी रख सकते हो। याद रखना, इसे बोलेंगे के सेल, इस सेल का नाम क्या हो जाएगा? के सेल। इसको बोलेंगे एल सेल, इसको बोलेंगे के एल एम, इसको बोलेंगे N cell, K L M N, इसको बोलेंगे ओ सेल, इसको बोलेंगे पी सेल। <clears throat> ठीक है भैया। अगर तुम्हें मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन निकालना है तो टू इंटू वन का स्क्वायर कर दो, कितना हो जाएगा? टू। टू इंटू टू का स्क्वायर कर दो, कितना हो जाएगा? एट। टू इंटू थ्री का स्क्वायर कर दो, कितना हो जाएगा? एटीन। मैजिक नंबर याद आ गया पीरियोडिक टेबल में। टू की पावर फोर का स्क्वायर कर दो तो थर्टी टू, टू की पावर फाइव का स्क्वायर कर दो तो फिफ्टी, टू की पावर सिक्स का स्क्वायर कर दो तो सेवेंटी टू। यानी कि जो पहला सेल होगा उसमें सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन होंगे, जो दूसरा सेल होगा उसमें आठ इलेक्ट्रॉन होंगे, जो तीसरा सेल होगा उसमें तीन इलेक्ट्रॉन होंगे। ये तुम्हें फार्मूले से पता चल जाएगा, ठीक है। अभी आगे चल के मैं तुमको एक चीज बताऊँगा कि हर एक ऑर्बिटल में सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। यानी कि अगर मैं तुमसे पूछूँ ऑर्बिटल कितने हैं तो दिमाग लगाओगे ना, तुम सोचोगे ना कि यार एन स्क्वायर होना चाहिए। चलो ये चीज बाद में बताऊँगा, अभी इतना ध्यान से दिमाग में बैठो।
<coughs> भाई नोट करिए, साथ ही साथ नोट करते जाइए, स्क्रीनशॉट मत लो बउआ, अगर स्क्रीनशॉट लोगे तो सीख नहीं पाओगे, स्क्रीनशॉट लोगे मेरे भाई तो सीख नहीं पाओगे, मैं पहले बता दे रहा हूँ, सीख नहीं पाओगे, सीख नहीं पाओगे मेरे भाई। चले भाई, ठीक है भैया, चलो। दूसरा क्वांटम नंबर है azimuthal quantum number, azimuthal quantum number. इसका एक और नाम है एंगुलर क्वांटम नंबर। क्या नाम है? Angular quantum number. Angular quantum number के अलावा भी इसका एक नाम है जिसे हम लोग मैग्नेटिक फील्ड वगैरह निकालते हैं। क्या निकालते हैं? मैग्नेटिक फील्ड वगैरह निकालते हैं। ठीक है मेरे भाई, secondary quantum number X Y Z करके बोलते हैं, तो उस पर ध्यान नहीं रखना है, बस आपको याद रखना है एजीमुथल क्वांटम नंबर को हम क्या बोलते हैं? एंगुलर क्वांटम नंबर बोलते हैं। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। Given by Sommerfeld, given by किसने दिया था? समरफील्ड ने दिया था। स्पेलिंग देख लेना, सोमरफील्ड था, समरफील्ड नहीं था, सोमरफील्ड एक साइंटिस्ट थे। ठीक है भैया, हर एक चीज बता दूँगा। Denoted by small L, L जो है वो डिपेंडेंट है किस पे, ध्यान रखना, एल जो है इंडिपेंडेंट नहीं है। एल क्या है? एल की वैल्यू क्या हो सकती है? जीरो से एन माइनस वन के बीच हो सकती है, यानी कि जो एन है वो डिसाइड करेगा एल की वैल्यू क्या होगी, यानी कि जो एल है वो अपने मन से नहीं आ सकता, वो अपने मन से नहीं आ सकता। वेरी गुड, क्या रिप्रेजेंट करता है ये? Shape of, shape of atom बताता है। क्या बताता है? एटम का शेप बताता है, एटम का शेप बताता है। और ये रिप्रेजेंट करता है सबसेल को। किसको रिप्रेजेंट करता है? सबसेल को, या फिर सब ऑर्बिट को, या फिर सब एनर्जी लेवल को, या फिर सब एनर्जी लेवल को। बस इससे ज्यादा कुछ नहीं याद रखना, याद रखना मेरे भाई। मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? Maximum electron in a subshell, क्योंकि ये किसको रिप्रेजेंट करता है? सबसेल को रिप्रेजेंट करता है, तो वो होते हैं two into two L plus one. क्या होता है? Two into two L plus one.
Two into two L plus one. ध्यान से समझना। पहली बात, एजिमुथल क्वांटम नंबर किसने दिया था? सोमरफील्ड ने दिया था, ठीक है। क्या बताता है? ये शेप बताता है एटम का, अच्छी बात है। ये किसको रिप्रेजेंट करता है? सब सेल को रिप्रेजेंट करता है, सब ऑर्बिट को रिप्रेजेंट करता है, उसी का नाम है, और सब एनर्जी लेवल भी बोलते हैं उसे, ठीक है भैया। कितने मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं एक सबसेल में? Two into two L plus one, two into two L plus one, two into two L plus one. ये फार्मूला जो बता रहा हूं आगे प्रूव करके दिखाऊंगा भी, जब आप धीरे धीरे सीख जाओगे इस फार्मूले को हम लोग अप्लाई भी करेंगे। क्या करेंगे? अप्लाई भी करेंगे मेरा भाई, ध्यान से समझना। चलें आगे बढ़ें क्या? बिल्कुल आगे बढ़ेंगे और एक चार्ट बनाएंगे। चार्ट तो आपको बनाना ही पड़ेगा भाई, चार्ट तो आपको बनाना ही पड़ेगा। Okay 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 okay. क्या लिखेंगे इसमें? Value of L, name of subshell. अरे भाई जब ये सबसेल को रिप्रेजेंट करता है तो इसका कुछ नाम भी तो होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। और मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? मेरे भाई जितनी बात बता रहा हूं इतनी बात अगर तुमने याद कर ली ना तो राज करोगे। Maximum electron in a subshell, तुमने कहा सर वो तो होता है two into two L plus one, ठीक है भैया। अभी कुछ देर पहले हमने लिखा था एल की वैल्यू जीरो से शुरू होगी, एन माइनस वन से कम होगी, यानी एल की वैल्यू क्या शुरू होगी, यानी कि एल की वैल्यू क्या क्या हो सकती है? एल की वैल्यू हो सकती है zero, okay, one, okay, two, okay, three, okay, that's one, लेकिन एन माइनस वन तक, लेकिन एन माइनस वन तक होगी, यानी कि ये भी जीरो से शुरू होके पॉजिटिव इंटीजर ही शो करता है। अब ध्यान से समझना, अगर एल की वैल्यू, अगर एल की वैल्यू जीरो है और एल की वैल्यू वन है, एल की वैल्यू टू है, एल की वैल्यू थ्री है, एल की वैल्यू फोर है, एल की वैल्यू फाइव है, एल की वैल्यू सिक्स है। आइए ध्यान समझ, अगर एल की वैल्यू जीरो है तो उसे बोलेंगे एस सबसेल, क्या नाम होगा? एस सबसेल। फिर पी सबसेल, <clears throat> ठीक है, फिर डी सबसेल क्या हो जाएगा? डी सबसेल, फिर एफ सबसेल क्या हो जाएगा? एफ सबसेल, फिर जी सबसेल। अब एबीसीडी चलेगा, एस पी डी एफ तक आएगा, फिर एफ के बाद एबीसीडी चलने का, F G H subshell, I subshell. ठीक है भाई, मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? Two into two into zero plus one, यानी कि कितने हो जाएँगे? टू हो जाएँगे। Two into two into one plus one, यानी कि दो प्लस एक तीन, तीन बराबर छह हो जाएँगे। टू इंटू, ध्यान रखना, two into two plus one, यानी कि कितने हो जाएँगे? दस हो जाएँगे। Two into two into three plus one, यानी कि कितने हो जाएँगे? छह एक सात, सात दूनी चौदह, यानी कितने इलेक्ट्रॉन? चौदह। Two into two into four plus one, यानी कि कितने हो जाएँगे? अट्ठारह। Two into two into five plus one, यानी कि कितने हो जाएँगे? पाँच दो दस एक ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस। Two into two into six plus one, यानी कि कितने हो जाएँगे? <clears throat> चार चार का डिफरेंस है। आपसे दो तरीके से सवाल पूछे जाएँगे कि L बराबर जीरो किस सबसेल को रिप्रेजेंट करता है, या L बराबर जीरो है तो कौन सा सबसेल है? S। L बराबर वन है तो P, L बराबर दो है तो D, L बराबर तीन है तो F, L बराबर चार है तो G, L बराबर पांच है तो H, L बराबर छह है तो I, L बराबर सात है तो J। ये चलता रहेगा। J उतना आता नहीं है, चार ही तक आएगा मैक्सिमम। अरे हाइपोथेटिकल है ना यार, लेकिन फिर भी पढ़ा दे रहा हूं कि हाँ ठीक है चलता है, ऐसे कोई टेंशन वाली बात नहीं है, चलता रहता है। दो दो का डिफरेंस आ रहा है। एस ऑर्बिटल में, एस सबसेल में, एस में तो बेटा एक ही ऑर्बिटल होते हैं, इसलिए मुंह से निकल गया तो सही ही निकल रहा है। एस ऑर्बिटल बोलो चाहे एस सबसेल बोलो, दोनों सेम बात है। एस सबसेल में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? दो। पी सबसेल में कितने हैं? छह। याद करो पी के तभी तुम तीन डब्बे बनाते थे, दो दो इलेक्ट्रॉन भरते थे, याद आया कुछ? बिल्कुल। डी में कितने? दस। एफ में कितने? चौदह। जी में कितने? अट्ठारह। That's one. यहां पे एक नाम होता है वो तुम्हें बता दे रहा हूं। <clears throat> S का मतलब होता है शार्प, जो एस सबसेल बना है वो शार्प के ऊपर बना है, ठीक है भाई। पी का मतलब होता है प्रिंसिपल, डी का मतलब होता है डिफ्यूज्ड, क्या होता है? डिफ्यूज्ड। एफ का मतलब होता है फंडामेंटल। बहुत सारे लोग नहीं जानते रहे होंगे इसका नाम। और चलो ये तीनों मैं होमवर्क दे दे रहा हूं, ढूंढ के लाना ये होमवर्क, क्योंकि इतना सिलेबस में है वो मैंने बता दिया। ये हाइपोथेटिकल है, इनका भी नाम होता है, चलो ढूंढ के लाना, तुम भी तो पढ़ते हो ना। एस का मतलब हो गया शार्प, पी का मतलब प्रिंसिपल, डी का मतलब डिफ्यूज्ड, एफ का मतलब फंडामेंटल, एफ का मतलब फंडामेंटल। ये इनके नाम है। लोग पढ़ तो लेते हैं S P D F, S P D F सब सब पढ़ तो लेते हैं, लेकिन लोगों को पता नहीं होता कि इनका नाम क्या है, इनका नाम क्या है। तो ध्यान, ध्यान से देख लो इनका फुल फॉर्म क्या होता है, एस पी डी एफ कैसे हम बताते हैं। चले भाई, <clears throat> चले भाई, अभी इनके शेप पे भी बात करेंगे। ये स्फेरिकल होता है, ये डंबल होता है, ये डबल डंबल होता है, ये कॉम्प्लेक्स होते हैं, लेकिन वो हम अलग तरीके से पढ़ेंगे। अभी हम पूरे आ, मतलब नोड एनोड सब पढ़ेंगे, शेप वेप सब बताएंगे। अगर मोटा मोटा कहो तो शेप मैं बता दूं, चलो मोटा मोटा मैं शेप बता देता हूं। इसका जो शेप होता है वो स्फेरिकल होता है। कैसा होता है? स्फेरिकल होता है, ठीक है भैया। पी जो होता है वो डंबल आकार में होता है। डंबल मतलब वो जिम वाला डंबल नहीं होता है, डंबल शेप होता है, ठीक है। जो डी होता है वो डबल डंबल होता है। क्या होता है? डबल डंबल। डंबल की स्पेलिंग से ही लिख रहा हूं, डंबल, डबल डंबल होता है, ठीक है भैया। जो एफ होता है वो कॉम्प्लेक्स होता है। जब कॉम्प्लेक्स है तो उसके बारे में कभी पूछा नहीं जाएगा। स्फेरिकल मतलब गोला, डंबल मतलब ऐसा, डबल डंबल मतलब ऐसा। देख लो। चले मेरे भाई आगे बढ़े क्या भैया, आगे बढ़े क्या बाबू? चलो भाई याद रखना इस बात को, <clears throat> ठीक है भैया। ये ये जो दिख रहा है ना, इसको लोब बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लोब। अगर ऐसा दिख रहा है, ये अलग लोब है, ये अलग लोब है, इसको क्या बोलते हैं? लोब। इसको क्या बोलते हैं? लोब। और पी में क्या होता है? एक प्लस होता है, एक माइनस होता है। आगे चल के बताऊंगा ये सब शेप के बारे में, परेशान मत हो, ये सब तो पढ़ना है। अभी सिर्फ क्वांटम नंबर पे फोकस रखो, अभी सिर्फ क्वांटम नंबर पे फोकस रखो कि ये देखो कि कौन सा क्वांटम नंबर किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, बस, ठीक है ना। एल बराबर जीरो तो एस, एल बराबर वन तो पी, एल बराबर दो तो डी, ठीक है, एस पी डी एफ। तीसरा <clears throat> मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, ये पूरा का पूरा तुम्हें याद रखना है। मैग्नेटिक क्वांटम नंबर ये किसको रिप्रेजेंट करता है? ये रिप्रेजेंट करता है किसको? ऑर्बिटल को। किसको? ऑर्बिटल को। और ये बताता है orientation, orientation of electron in three D. जो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर है ना, वो बताता है कि तुम्हारा ओरिएंटेशन एस की तरफ होगा, पी की तरफ होगा कि डी की तरफ होगा। किसकी तरफ? पी की तरफ, डी की तरफ, फलाने जाने की तरफ। ठीक है भैया, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। किसको रिप्रेजेंट करता है? ऑर्बिटल को। Orientation of electron in three D direction बताता। किसने दिया था? Given by Linde. Given by एक लिंडे साइंटिस्ट थे, लिंडे नाम है इनका। ठीक है भैया, एम की जो वैल्यू होती है वो इंडिपेंडेंट नहीं होती है, याद रखना, वो माइनस एल से प्लस एल के बीच होती है। जो, जो वैल्यू होती है वो ध्यान से देख ले मेरे भाई, जो एम की वैल्यू होती है वो माइनस एल से प्लस एल के बीच होती है, यानी कि एन से रिलेटेड एल है और एल से रिलेटेड, रिलेटेड एम है। अपने मन से नहीं आ सकता मेरे भाई, अपने मन से नहीं आ सकता है। क्या मेरी बात समझ में आई? बिल्कुल समझ में आ गई। ठीक है भैया, एम की जितनी वैल्यू आएगी उतने ऑर्बिटल होंगे। <coughs> Maximum electron in a orbital, an orbital, वो कितने हो जाएँगे? वो तो दो ही होंगे। कितने होंगे? दो ही होंगे। ठीक है भैया, अगर मैं बोलूं कि नंबर ऑफ ऑर्बिटल कितने होंगे, नंबर ऑफ ऑर्बिटल जो होंगे वो बराबर होंगे वैल्यू ऑफ एम के। Number of value of L. तुमने कहा ये लाइन समझे नहीं हम, ये वाली। अगर एल बराबर जीरो रखोगे तो एम की कितनी वैल्यू आएगी? चलो इधर देखो, अगर एल बराबर जीरो रखोगे तो एम की वैल्यू कितनी आएगी? जीरो आएगी सर। अगर एल बराबर वन रखोगे तो एम की कितनी वैल्यू आएगी? माइनस वन आएगी, जीरो आएगी, प्लस वन आएगी, सही बात है। अगर एल बराबर दो रखोगे तो एम की वैल्यू कितनी आएगी? Minus two, minus one, zero, plus one, plus two आएगी। कितनी आई? पांच आई। यानी कि मेरा भाई एल बराबर वन क्या है? ये पी है, ये पी सबसेल है। एल बराबर जीरो क्या है? ये एस सबसेल है। एल बराबर टू क्या है? ये डी सबसेल है। यानी कि एस सबसेल में सिर्फ एक ऑर्बिटल होगा, इसमें क्या आएगा? सिर्फ एक ऑर्बिटल होगा। लेकिन पी सबसेल में कितने ऑर्बिटल होंगे? तीन ऑर्बिटल होंगे। और डी वाले में कितने ऑर्बिटल होंगे?
पाँच ऑर्बिटल होंगे। कितने ऑर्बिटल होंगे? पाँच ऑर्बिटल होंगे। तुमने कहा कैसे पता करें? <clears throat> अभी मैं बताऊँगा कैसे पता करते हैं। अभी सिर्फ़ आपको मोटा मोटा याद रखना है कि जो m की वैल्यू है वो माइनस एल से प्लस एल के बीच में होती है। ये मैंने आपको बता दिया कितने ऑर्बिटल्स होंगे। एक ऑर्बिटल, तीन ऑर्बिटल, पाँच ऑर्बिटल। ऑर्बिटल अभी हम बाद में निकालेंगे। तुमने कहा इसमें कुछ बनाओगे? हमने कहा बनाएँगे तो ज़रूर, लेकिन कुछ इसका डिफरेंट होगा। <clears throat> ध्यान समझना। इधर देखो। अगर मैं बोल दूँ आपसे, आओ। अगर मैं एस ऑर्बिटल बोल दूँ मेरे भाई, <clears throat> ध्यान से समझना। इधर लिखेंगे हम लोग ऑर्बिटल, कौन सा ऑर्बिटल होगा, और इधर लिखेंगे वैल्यू ऑफ़ एम। ठीक है भैया, क्या बात। अगर मैं आपसे बोलूँ कि एस है तो क्या होगा? एक्स वाई जेड। आइए ध्यान से। <clears throat> अगर एस है तो एस ऑर्बिटल के लिए एक ही ऑर्बिटल आ रहा है, जिसे हम बोलते हैं एस। एस सबसेल के अंदर एक ही ऑर्बिटल आता है, जिसे हम बोलते हैं क्या मेरे भाई? एस ऑर्बिटल बोलते हैं। और जिसके लिए एम की वैल्यू क्या होती है? ज़ीरो होती है। तुमने कहा हम नहीं मानेंगे। एम की वैल्यू ज़ीरो होगी, एक ही ऑर्बिटल आ रहा है, जिसको हम बोलते हैं एस ऑर्बिटल। लेकिन जो पी के तीन ऑर्बिटल आ रहे हैं तो उनके नाम क्या क्या होते हैं? ध्यान से समझ लो। पी सबसेल के तीन ऑर्बिटल हैं। कितने ऑर्बिटल? तीन ऑर्बिटल है मेरे भाई। एक का नाम मैं रख देता हूँ पी एक्स, एक का नाम रख देता हूँ पी जेड और एक का नाम रख देता हूँ पी वाई। ठीक है भैया। डी सबसेल के कितने ऑर्बिटल? पाँच। एक, दो, तीन, चार, पाँच। एक का नाम हो जाएगा D X square minus Y square, एक का नाम हो जाएगा D X D X Y, एक का नाम हो जाएगा डी जेड स्क्वायर, एक का नाम हो जाएगा D X D X Z और एक का नाम हो जाएगा डी वाई जेड।
ध्यान से समझना। <clears throat> नोट, सबसे इंपॉर्टेंट तो यही है, सारा खेल इसी का है। इनकी वैल्यू याद रखनी है, इनकी वैल्यू याद रखनी है, यही तो सारा खेल। लोग यहीं पे तो गलती करते हैं, लोग गलत बताते हैं, मैं आपको सही बता रहा हूँ। <clears throat> ध्यान समझना। एस सबसेल में, एस सबसेल में एक ऑर्बिटल होता है एस ऑर्बिटल। कैसे पता चला? एम की वैल्यू निकाल ली, ठीक है भैया। पी सबसेल में तीन होते हैं, कितने ऑर्बिटल? तीन। डी सबसेल में कितने हो जाएँगे? पांच। डी सबसेल में कितने हो जाएँगे? पांच। नाम क्या क्या है? D X square minus Y square. अभी चित्र बनाऊंगा, नाम तो याद ही रखने पड़ेगा। मैंने कहा निरहुआ के पांच लोंडे, तो लड़कों का नाम तो याद ही होना चाहिए ना भाई, ठीक है। D X Y, D Z square, D X Z, D Y Z, ठीक है भैया। पी एक्स की वैल्यू प्लस माइनस वन कुछ भी हो सकती है, पी जेड की वैल्यू प्लस माइनस वन कुछ भी हो सकती है, इसकी वैल्यू प्लस माइनस टू कुछ भी हो सकती है, इसकी वैल्यू प्लस माइनस टू कुछ भी हो सकती है, इसकी वैल्यू प्लस माइनस वन कुछ भी हो सकती है, इसकी वैल्यू प्लस माइनस वन कुछ भी हो सकती है। एक J star point. Value of M for S orbital and pure Z orbital zero होगी, यानी कि वन एस लिखो, टू एस लिखो, थ्री एस लिखो, फोर एस लिखो, दैट्स वन। पी जेड हो, डी जेड स्क्वायर हो, एफ जेड क्यूब हो, जी जेड फोर हो, इन सभी का जीरो होगा। अपने सिलेबस में सिर्फ एस पी डी है, एफ जी नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने स्टैंडर्ड लेवल की बात बता दी। यानी कि पी जेड की वैल्यू फिक्स है, जीरो होगी, डी जेड स्क्वायर की वैल्यू फिक्स है, जीरो होगी, एस की वैल्यू फिक्स है, जीरो होगी। याद कर लीजिए। अभी तक नहीं बोला याद करने को, लेकिन इसे याद करना पड़ेगा। एस के लिए जो एम की वैल्यू है वो जीरो होगी, एस ऑर्बिटल के लिए एम की वैल्यू जीरो होगी। पी एक्स और पी वाई में, पी एक्स और पी वाई में तुम्हें याद क्या रखना है, एक की प्लस वन होगी तो दूसरे की माइनस वन होगी, यानी कि पी एक्स की value plus one minus one दोनों हो सकती है। लेकिन किसी ने कहा कि पी एक्स की वैल्यू प्लस वन है तो पी वाई की वैल्यू माइनस वन हो जाएगी। कान खोल के सुन लो मेरी बात। और किसी ने कहा पी एक्स की वैल्यू माइनस वन है तो पी वाई की वैल्यू प्लस वन हो जाएगी। उसी प्रकार आपको याद रखना है कि जो प्योर एक्स वाई से बने हैं, जो प्योर एक्स वाई से बने हैं, दूसरा पॉइंट, पहला पॉइंट ये है, दूसरा पॉइंट प्योर एक्स वाई से बने। प्योर एक्स वाई मतलब दो ही हैं जिसमें एक्स और वाई है, बाकी में देखो एक्स जेड है, वाई जेड है, डी जेड स्क्वायर है। Pure X and Y, In d orbital, in d orbital क्या हो जाएगा? प्लस माइनस टू हो जाएगा। क्या हो जाएगा? प्लस माइनस टू हो जाएगा। यानी कि डी के कितने ऑर्बिटल? पाँच। D x square minus y square, d x y, d y z, d x z, d z square. D z square का तो ज़ीरो होगा, हमें पता चल गया है। प्योर एक्स वाई ऑर्बिटल का, प्योर एक्स वाई यानी कि d x square minus y square and d x y का। बहुत आराम से, बहुत इत्मीनान से, बहुत प्यार से समझा रहा हूँ। अगर ये बात समझ जाओगे तो खेलोगे, नहीं समझ पाओगे तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, खेलोगे तो ज़रूर। इसको जानने के लिए, इसको पढ़ने के लिए पहले की कोई भी जानकारी जानना ज़रूरी नहीं है। कोई भी जानकारी, ऐसा लग रहा है पहले का बात बता रहा हूँ, नहीं, सब कुछ नया। एक सेल है, सेल के अंदर सबसेल है, सबसेल के अंदर ऑर्बिटल्स है। एक सेल है, सेल के अंदर सबसेल है, सबसेल के अंदर ऑर्बिटल है। सेल, सबसेल, ऑर्बिटल, याद आया कुछ? बिल्कुल, यही इमेजिन करना तुम्हें। तुम्हें याद करना, जैसे मैं तुमसे बोलूँ, <clears throat> जैसे मैं तुमसे बोलूँ कि m की वैल्यू बताओ s के लिए ज़ीरो, px के लिए प्लस माइनस वन, py के लिए प्लस माइनस वन, z के लिए ज़ीरो, pz के लिए zero, dz square zero, dx square minus y square plus minus two, dxy plus minus two, dxz plus minus one, dyz plus minus one, dz square zero, pz zero, px plus minus one, py plus minus one. क्या मेरी बात समझ में आई क्या? क्या मेरी बात भेजे में घुसी क्या? जैसे मैंने बोल दिया, जैसे मैंने बोल दिया, ध्यान से दोस्तों समझो, मैंने बोल दिया कि एम की वैल्यू ज़ीरो है, तो कौन कौन से ऑर्बिटल हो सकते हैं? तो मेरे भाई आपके सिलेबस में सिर्फ़ इतना है, इनमें से बताओ कौन कौन से हो सकते हैं। तो आप बोलोगे एस हो सकता है, पीजेड हो सकता है, डीजेड स्क्वायर हो सकता है। वेरी गुड। अगर मैं बोल दूँ एम की वैल्यू माइनस वन है, मैं बोल दे रहा हूँ कि एम की वैल्यू माइनस वन है, सोचना अब या तो यार पी एक्स हो सकता है, बिल्कुल सही बात, या तो पी वाई हो सकता है, मेरे को नहीं पता कौन सा हो सकता है, या तो पी एक्स होगा या तो पी वाई होगा, होगा तो एक ही क्योंकि एम की वैल्यू एक ही है, माइनस वन ही है, या फिर डी एक्स जेड हो सकता है या फिर डी वाई जेड हो सकता है, बिल्कुल सही बात है। अगर मैंने लिख दी एम की वैल्यू प्लस वन, बेटा माइनस वन और प्लस वन में कंफ्यूजन है ना भाई, कंफ्यूजन नहीं है, एकदम क्लियर है। चाहे पी एक्स हो सकता है, चाहे पी वाई हो सकता है, चाहे डी एक्स जेड हो सकता है, चाहे डी वाई जेड हो सकता है। ये आप नहीं कहोगे प्लस वन की वैल्यू सिर्फ़ पी एक्स का होता, नहीं रे भाई, एम बराबर प्लस वन कोई भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है। अभी याद रखना, अगर एम बराबर मैं प्लस टू बोल दूँ तो चाहे d x square minus y square बोलोगे, चाहे डी एक्स वाई बोलोगे, याद रखना ये नहीं बोलोगे कि सिर्फ़ d x square minus y square orbital है। क्या मेरी बात समझ में आई क्या? क्या मेरी बात समझ में आई क्या?
क्या मेरी बात समझ में आई क्या? क्या इतनी बात समझ में आ गई है? बिल्कुल सही बात। <clears throat> चलिए भाई, अगर इतनी बात समझ में आ गई है तो चलते हैं चौथे क्वांटम नंबर पर, स्पिन क्वांटम नंबर। ये श्रोडिंगर वेव इक्वेशन से नहीं निकाला गया, ये श्रोडिंगर वेव इक्वेशन से नहीं निकाला गया है, इसको गोल्ड स्मिथ ने दिया था। दो साइंटिस्ट दिए थे, नाम मेरे को याद नहीं आ रहा है। Given by Goldsmith, given by Goldsmith, ठीक है भैया, गोल्ड स्मिथ ही नाम था, हाँ ऐसी कुछ नाम था, गिवन बाई गोल्ड स्मिथ, ठीक है। अब इसके बारे में तुम बात ध्यान से समझ लो कि क्या बताता है, direction of, direction of rotation of electron बताता है। तुमने कहा यार इलेक्ट्रॉन के रोटेशन के दो ही डायरेक्शन है, इधर रोटेट करेगा तो क्लॉकवाइज, इधर रोटेट करेगा तो एंटी क्लॉकवाइज, बिल्कुल सही बात। यानी कि जो एस की वैल्यू होती है वो चाहे प्लस माइनस हाफ होती है, ये क्लासिकल एनालॉग है, ध्यान रखना, ये क्लासिकल एनालॉग है, ये रेफरेंस वैल्यू है। एक बात ध्यान से सुन लो इनके बारे में, ये रेफरेंस वैल्यू है, आप कोई भी रेफरेंस वैल्यू ले सकते हो, कोई भी रेफरेंस वैल्यू ले सकते हो। तुमने कहा सही है, इसमें मिथ क्या है ये ध्यान से समझ लो। अगर एस की वैल्यू, ध्यान से समझना, अगर मैं बोलूं एस की वैल्यू प्लस हाफ है और मैं बोलूं कि एस की वैल्यू माइनस हाफ है, बिल्कुल सही बात, ध्यान से समझना कान खोल के। तो बेटा इसका बिल्कुल मतलब नहीं कि सिर्फ क्लॉकवाइज है, ये क्लॉकवाइज भी हो सकता है, एंटी क्लॉकवाइज भी हो सकता है। एस की वैल्यू माइनस हाफ है तो ये क्लॉकवाइज भी हो सकता है, एंटी क्लॉकवाइज भी हो सकता है। इसका कोई फिक्स क्लासिकल एनालॉग नहीं है कि प्लस हाफ है तो क्लॉकवाइज होगा, माइनस हाफ है तो एंटी क्लॉकवाइज होगा। लेकिन अगर किसी ने बोला कि प्लस वाला क्लॉकवाइज है, बोल दिया किसी ने, एग्जामिनर ने बोल दिया, तो माइनस हाफ वाला क्या हो जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज हो जाएगा। एक बात याद और याद रखना मेरे भाई, अगर एक ऑर्बिटल में <clears throat> दो इलेक्ट्रॉन आप भरते हो, याद रखना इनकी वैल्यू फिक्स नहीं है कि कौन क्लॉकवाइज होगा कौन एंटी क्लॉकवाइज होगा। अप स्पिन का मतलब ये बिल्कुल नहीं है, ध्यान समझना।
जैसे मैं एक इलेक्ट्रॉन भर दूँ तो 50 परसेंट प्रोबेबिलिटी है 50 परसेंट चांस है किसका? क्लॉकवाइज होने का, और 50 परसेंट चांस है 50 परसेंट चांस है एंटी क्लॉकवाइज होने का। क्लॉकवाइज का सिंबल प्लस हाफ़ नहीं है, प्लस हाफ़ माइनस हाफ़ कुछ भी हो सकता है। ये थ्योरी ध्यान से दिमाग में बैठा लो। क्लॉकवाइज यानी कि एकदम फ्री है यार, कुछ भी रिस्पेक्ट में चल रही है बात। अप स्पिन का मतलब बिल्कुल क्लॉकवाइज नहीं है, डाउन स्पिन का मतलब बिल्कुल क्लॉकवाइज नहीं है। ये मिथ मैं दूर करूँगा जब मैं रूल्स पढ़ाऊँगा। ये सारे मिथ दूर किए जाएँगे दोस्तों, आप परेशान बिल्कुल ना हो। बस इतना याद रखें कि अगर किसी भी ऑर्बिटल में एक इलेक्ट्रॉन है तो ये इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि वो क्लॉकवाइज होगा, चाहे वो अप स्पिन हो चाहे वो डाउन स्पिन हो, चाहे वो अप स्पिन हो और वो चाहे डाउन स्पिन हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, दोनों में बातें सेम होंगी। 50 परसेंट चांस है क्लॉकवाइज होने का और 50 परसेंट चांस है एंटी क्लॉकवाइज होने का। ये मेरे भाई ध्यान से समझना, ये मेरे भाई ध्यान से समझना, बहुत ही खूबसूरत सवाल है, बहुत ही मजेदार सवाल है। एक बार देख लो फिर आगे बढ़ेंगे। अगर मेरे भाई तुमने ये देख लिया मजा ही आ जाएगा तुम्हें, बढ़ो गजब का मजा आएगा। <clears throat> चले भाई चलो, चलिए एक सवाल से शुरू करते हैं। चले भाई, प्रोबेबिलिटी जानते हो ना, होने की टेंडेंसी। चलिए पहले सवाल से शुरुआत करते हैं। रिवीजन कर लीजिए, वैल्यू की रिवीजन कर लीजिए। In hydrogen one S one, मैंने बोला था इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन याद होना चाहिए। In hydrogen, hydrogen atom probability of, probability of, probability of clockwise rotation is, पहला जीरो परसेंट, दूसरा फिफ्टी परसेंट, तीसरा सौ परसेंट, चौथा एनी। बेटा हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर एक होता है, इसमें एक ही इलेक्ट्रॉन है, तो वनस के ऑर्बिटल में एक इलेक्ट्रॉन भरे जाएँगे। वनस का जो ऑर्बिटल है मेरे भाई, एक इलेक्ट्रॉन भरा जाएगा, और ये ऊपर भरो चाहे नीचे भरो कोई फिक्स नहीं है। इसकी 50 परसेंट प्रोबेबिलिटी है क्लॉकवाइज होने की, 50 परसेंट प्रोबेबिलिटी है एंटी क्लॉकवाइज होने की। तो आंसर क्या होना चाहिए? 50 परसेंट होना चाहिए। क्या होना चाहिए? 50 परसेंट होना चाहिए। क्वेश्चन का धमाका ध्यान से देखना, ये चीजें आप गलत करते हो।
Last electron in boron, last electron entered, entered in which orbital, in which orbital in boron, boron होता फाइव, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसका लिख दे रहा हूं, one S two, two S two, two P one. पहला ऑप्शन। <clears throat> देखते हैं कितने लोग खानदानी bond. P X, P Y, P Z, D, P X, P Y, P Z, N. Boron में पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं। कह रहा है कि पांचवां इलेक्ट्रॉन किस ऑर्बिटल में एंटर करेगा। ध्यान से समझना, ये वन एस का डब्बा है, ये टू एस का डब्बा है, ये टू पी का डब्बा है, ये वन एस है, ये टू एस है, ये टू पी का डब्बा है। दो इलेक्ट्रॉन भर गए हैं, कैसे भरते हैं हम बाद में सिखाएंगे। ये पहला इलेक्ट्रॉन भर गया। अब यहां पे लोग गलती करते हैं, 99% लोग गलती करते हैं, उनको लगता है कि जो पहला डब्बा है वो पीएक्स है। दिमाग में से बात निकाल दो, इनमें से कोई भी डब्बा फिक्स नहीं है, कोई भी डब्बा फिक्स नहीं है, कोई भी डब्बा पीएक्स और पीवाई और पीजेड हो सकता है। बस फिक्स है तो एक चीज फिक्स है, तुम डब्बा बताओ कि ये पीजेड है, हम बता देंगे कि उसकी वैल्यू जीरो है। फिक्स है तो सिर्फ एक बात फिक्स है मेरे भाई, क्या फिक्स है? कि सिर्फ पीजेड की वैल्यू जीरो होगी। तुम मुझसे बोलो कि ये डब्बा कौन सा है, मेरे पास जानकारी है उसकी, मैं बता दूंगा कि वैल्यू क्या है। लेकिन पहला डब्बा P X, P Y, P Z कोई भी हो सकता है, क्योंकि तीनों की एनर्जी क्या होती है, सेम होती है। इसीलिए जिन ऑर्बिटल्स की एनर्जी सेम होती है उनको डीजनरेट ऑर्बिटल्स बोलते हैं। आगे हम एनर्जी लेवल में पढ़ेंगे, आप परेशान बिल्कुल नहीं होंगे, हर एक चीज के बारे में बोलूंगा, जो जो बात बोलूंगा सब पढ़ेंगे। तो मैं आपसे जवाब चाहता हूं, मैक्सिमम लोगों का आंसर पीएक्स होता है, लेकिन जवाब होगा पीएक्स, पीवाई, पीजेड में, क्योंकि इस डब्बे का फिक्स नहीं है। पीएक्स, पीवाई, पीजेड कौन सा है फिक्स नहीं होता, कौन सा है फिक्स नहीं होता है, फिक्स नहीं होता है। ये बताइए लोगों को, ये जाके बताइए मेरे भाई कि फिक्स नहीं होता है। गलत बात है अगर कोई बोल रहा फिक्स है, गलत बात है, फिक्स नहीं होता है। क्या मेरी बात समझ में आई क्या? क्या मेरी बात समझ में आई क्या भैया? ठीक है भैया, चलो अब आओ ध्यान से समझो।
तुमने कहा सर हमको कैसे पता चलेगा कौन सा ऑर्बिटल होगा, कौन सा सेल होगा, कौन सा सबसेल होगा? आओ ध्यान से समझो। अगर मैं बोल दूं कि n बराबर चार है, n बराबर चार है, तो बेटा आपको L की वैल्यू फ्री में मिल गई, यानी L की वैल्यू क्या होगी? जीरो वन टू थ्री। क्या गिवन था? क्वेश्चन वाले ने किया कि n बराबर चार है, हमने कहा ठीक है चार है, तो L की वैल्यू कितनी मिल गई? फ्री में मिल गई। क्या मिल गया? जीरो वन टू थ्री, यानी कि कितने सबसेल होंगे? चार। कितने सबसेल होंगे? चार। यानी कि तुम्हें एक बात और मिल गई, maximum subshell in a cell किसके बराबर होगी? एन के। किसके बराबर? एन के। गजब की बात बता रहा हूं, डायरेक्ट पूछता है, डायरेक्ट पूछता है, यकीन ना हो तो जाके देख लो बीस इक्कीस बाईस तेईस में। मैक्सिमम सबसेल एक सेल में कितने होते हैं? चार। देखो एन की वैल्यू चार थी तो सबसेल कितने आए? चार। कौन कौन से सबसेल होंगे? नाम लिख दो। अगर एन की वैल्यू फोर है, एन की वैल्यू फोर है, अच्छा रिप्रेजेंट कैसे करते हैं नहीं बताया मैंने, रिप्रेजेंट कैसे करते हैं नहीं बताया मैंने। आओ <coughs> यहां देख लो, यहां पे छोटे से पॉइंट में देख लो, रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, ऐसे लिखा जाता है N L X. N L X का मतलब है quantum principal quantum number, azimuthal quantum number, electron, बस एन एल एक्स से लिखा जाता। तुम जानते हो, इतने बच्चे थोड़ी ना हो। <clears throat> तो फोर और जीरो को मिलाओगे तो फोर एस ऑर्बिटल होगा, फोर और वन को मिलाओगे, एन की वैल्यू फोर है, एल की वैल्यू वन है, एल की वैल्यू वन मतलब पी, यानी कि फोर पी ऑर्बिटल होगा। फोर टू को मिलाओगे यानी कि फोर डी ऑर्बिटल होगा, थ्री को मिलाओगे यानी कि फोर एफ सबसेल होगा। ये क्या है? सबसेल है। ये क्या है? सबसेल है। सही बात है भाई, क्या है? सबसेल है। अगर मैं बात करूं मेरे भाई तो इसके पास ऑर्बिटल्स कितने हैं? फोर एस में तो सिर्फ एक ही डब्बा है, पी में कितने हैं? तीन डब्बे हैं, डी में कितने हैं? पांच डब्बे हैं, एफ में कितने हैं? सात डब्बे हैं। कितने डब्बे हैं? सात डब्बे हैं। अरे मेरे भाई कैसे पता चलेगा डब्बे कितने हैं? वैल्यू निकाल लो ना, एल की वैल्यू, एल की वैल्यू दी है, एम की वैल्यू निकाल लो, कितने आएंगे? सात वैल्यू आएगी। यहां पे कितने? आठ, तो कितने हो गए? सात पांच बारह तीन पंद्रह, पंद्रह एक सोलह। यानी कि अगर मैं बोलूं कि मैक्सिमम ऑर्बिटल निकालना है तुम्हें, maximum orbital in a subshell, और मैं तुमसे बोल दूँ कि maximum orbital in a cell, बेटा एक सेल में मैक्सिमम और ऑर्बिटल कितने होंगे? ये सारे ऑर्बिटल हैं, ये क्या है? सबसेल हैं, ये क्या है? ऑर्बिटल हैं। ठीक है भैया, तो मैक्सिमम ऑर्बिटल इन सेल में कितना हो जाएगा? एन स्क्वायर। कितना हो जाएगा? N square. Maximum orbital in a subshell, जैसे मैं बोल रहा हूँ एफ, तो एफ की वैल्यू कितनी है? तीन, और ऑर्बिटल कितने हैं? सात, यानी कि हो जाएगा टू एल प्लस वन। क्या हो जाएगा? टू एल प्लस वन। <coughs> बाकी चीजें मैं बता चुका हूं, सही बात है। इलेक्ट्रॉन्स कितने होंगे? सॉरी, फोर एस में दो, फोर पी में सिक्स, फोर डी में टेन, फोर एफ में फोर्टीन। ऐड कर लो, टोटल कितने आएँगे? दो प्लस छह प्लस दस प्लस चौदह, कितने आ गए? बत्तीस। अब पीछे से एक बच्चा हंस रहा है, कह रहा पागल हो गया है बे, टोटल इलेक्ट्रॉन्स निकालना था टू एन स्क्वायर नहीं कर पा रहे थे। हमने कहा बिल्कुल कर दे रहे थे, लेकिन मान लो मुझे ये जानकारी चाहिए होती कि कौन सा ऑर्बिटल बनेगा, कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, तो कैसे निकालता? तब तो आपको बेसिक ही लिखना पड़ेगा ना मेरे भाई। ये फॉर्मूले बनते हैं, याद कर लो, नहीं बनते हैं तो गिन लेना निकाल के। अरे मेरे भाई गिन लेना निकाल के, गिन लोगे ना। अब सुनो, <clears throat> अगर मैं बोल दूँ कि n बराबर थ्री है, क्या है? N बराबर थ्री है, बताओ कितने ऑर्बिटल, कौन कौन से ऑर्बिटल, कितने सबसेल होंगे? तो L की वैल्यू क्या हो जाएगी? जीरो वन टू, क्योंकि जो L की वैल्यू होती है वो जीरो से n minus one तक होती है। यानी कि अगर इसको मिलाओगे, थ्री और जीरो को मिलाओगे तो कौन सा सबसेल बनेगा? थ्री एस बनेगा। और अगर इसको मिलाओगे तो कौन सा बनेगा? थ्री पी बनेगा। इसको मिलाओगे तो कौन सा बनेगा? थ्री डी बनेगा मेरे भाई। क्या बनेगा? थ्री डी बनेगा। तो मेरे भाई आपको पता है कि थ्री एस में कितने, एस में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? एस सबसेल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? दो होते हैं। पी में छह होते हैं, डी में दस होते हैं। क्या बात, क्या बात भाई, ध्यान से समझना। तो दो हो जाएगा, छह हो जाएगा, दस हो जाएगा, यानी कि टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएँगे?
अट्ठारह हो जाएगा। कितने हो जाएँगे? अट्ठारह हो जाएगा। अगर आपसे कोई पूछे कि टोटल इलेक्ट्रॉन कितने टाइप के सवाल पूछ सकता है, टोटल इलेक्ट्रॉन तो कितने हो गए? अट्ठारह हो गए। टोटल ऑर्बिटल कोई पूछता है तो आपको भी पता है बेटा, जितने इलेक्ट्रॉन है उसका आधा कर दो, कितने हो जाएँगे? नौ। ऑर्बिटल कितने? नौ। एक ऑर्बिटल यहाँ से, तीन यहाँ से, पाँच यहाँ से, तो नौ हो गए। टोटल सबसेल कितने आएँगे? टोटल सबसेल कितने आएँगे? जितनी एल की वैल्यू आएगी, एक दो तीन वैल्यू आई है, दो वैल्यू नहीं आई है रे, एक दो तीन वैल्यू आई है। एस पी डी तीन सबसेल आए हैं, तो सबसेल कितने हो गए? तीन हो गए। पहला सवाल total electron, total orbital, total subshell कितने आ गए? तीन आ गए। इतनी बातें पूछी जा सकती हैं आपसे। टोटल सबसेल कौन कौन से हैं? Three S, three P, three D. अरे एन की वैल्यू तो फिक्स है ना भाई। क्या मेरी बात समझ में आई क्या? इनमें से कोई एक चीज पूछा जाएगा। टोटल इलेक्ट्रॉन अट्ठारह, टोटल ऑर्बिटल नौ, टोटल सबसेल तीन। क्या मेरी बात समझ में आई क्या? क्या मेरी बात समझ में आई क्या? चलिए <coughs> अब मैं सवाल पूछता हूं, अब शुरू कर रहा हूं। Calculate maximum number of electron, पहला सवाल। एन बराबर फोर, दूसरा एन बराबर फाइव, तीसरा एन बराबर टू, चौथा एन बराबर तीन, पांचवा एन बराबर एक, छठा एन बराबर छह। अगर बेटा एन की वैल्यू दे रखी है, मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन निकालने, सीधे फॉर्मूला लगाओ, टू इंटू फोर का स्क्वायर कितना हो जाएगा? बत्तीस। ठीक है भैया, और बत्तीस कैसे कैसे होंगे वो भी आप सीखोगे आगे चल के। एन बराबर फाइव है तो यानी कि टू इंटू फाइव का स्क्वायर कितने हो जाएँगे? कितने हो जाएँगे? पचास। टू इंटू टू का स्क्वायर कर लो, सेकंड सब सेल, इसको बोलेंगे सेकंड सेल, कितना हो जाएगा? आठ। टू इंटू थ्री का स्क्वायर कर लो, कितना हो जाएगा? एटीन हो जाएगा। अगर टू इंटू वन का स्क्वायर कर लोगे तो कितना हो जाएगा? दो हो जाएगा। टू इंटू सिक्स का स्क्वायर कर लोगे तो कितना हो जाएगा? सेवेंटी टू हो जाएगा। तुमने कहा बड़ा आसान है, ये तो जीरो लेवल का सवाल था। एन की वैल्यू देके मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन पूछना। ठीक है भैया, आज क्वेश्चन मैं नहीं करवाऊँगा, मैं लिख के करवा रहा हूं। जो क्वेश्चन लेके आया हूं ना वो होमवर्क दूँगा तुम्हें।
सवाल गिनना तुम, डेढ़ दो सौ सवाल तो आज करवा ही दूँगा। सात नंबर सवाल, ठीक है भैया, जब तक याद रहेगा लिखूँगा। एन बराबर फोर, एल बराबर वन, आठवां। एन बराबर थ्री, एल बराबर टू, नौवां। एन बराबर फोर, एल बराबर टू, दसवां। एन बराबर फोर, एल बराबर ग्यारहवां। एन बराबर फाइव, एल बराबर थ्री। तुमने कहा इसका मतलब क्या है? एन की वैल्यू दे रखी है, एल की वैल्यू दे रखी है, यानी कि वो बताना चाह रहा है कि तुम सेट करके बताओ कौन सा सबसेल है जिसके एन की वैल्यू फोर होगी, एल की वैल्यू वन होगी। जिसके एन की वैल्यू फोर होगी, एल की वैल्यू वन होगी मेरे भाई। अरे मेरे भाई, तो क्या वैल्यू लिखेंगे? यानी कि ये फोर पी को रिप्रेजेंट करता है। किसको रिप्रेजेंट करता है? फोर पी को। पी कैसे लिखा? फोर तो इससे लिख दिया, पी कैसे लिखा? एल की वैल्यू जब ज़ीरो होती है, याद करो मेरे भाई कितनी बार याद करवाऊँगा, जब एल की वैल्यू ज़ीरो होती है तो एस होता है, जब वन होती है तो पी होता है, दो होता है तो डी होता है। याद आ गया क्या भिड़ो, याद आ गया, क्या गजब की बात। और एक ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? दो। तो इसमें कितने होंगे? अरे पी में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? छह इलेक्ट्रॉन होंगे। पी सबसेल है ना, पी एक्स थोड़ी आया है, पी सबसेल है, क्या है? पी सबसेल है। चलो अच्छी बात है। यहाँ पे एन की वैल्यू थ्री है तो थ्री लिख दो, एल की वैल्यू टू है। देखो पी फोर के अंदर एस पी डी एफ चारों होंगे, लेकिन जब एल की वैल्यू वन दे दिया यानी कि सिर्फ और सिर्फ पी के अंदर बताने हैं। जब एल की वैल्यू टू दे देगा यानी कि यानी डी के अंदर बताने हैं। और आपको पता है थ्री डी के अंदर क्या होंगे? अरे डी कोई भी हो, डी कोई भी हो, उसके अंदर दस इलेक्ट्रॉन ही होंगे। क्या होंगे? दस इलेक्ट्रॉन ही होंगे। अब एन बराबर फोर है, एल बराबर टू हो गया, यानी कि फोर डी हो गया, कोई फर्क नहीं पड़ता है, इसके अंदर भी दस इलेक्ट्रॉन होंगे। कैसे लिखा? ये आपको पता होना चाहिए, डी सबसेल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं। डी सबसेल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? दस होते हैं। चाहे मैं थ्री डी लिखूं, चाहे फोर डी लिखूं, चाहे फाइव डी लिखूं, क्या फर्क पड़ता है? कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? दस इलेक्ट्रॉन होंगे। कितने इलेक्ट्रॉन होंगे मेरे भाई? दस इलेक्ट्रॉन होंगे। <clears throat> ठीक है भैया।
एन बराबर फोर एल बराबर ज़ीरो, यानी कि ये फोर एस हो गया। ये किसके बारे में बात कर रहा है? फोर एस के बारे में। और एस सबसेल बोलो, चाहे एस ऑर्बिटल बोलो, क्योंकि उसके अंदर एक ही ऑर्बिटल होता तो दोनों सेम होते हैं, ठीक? तो कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? दो इलेक्ट्रॉन होंगे। कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? दो इलेक्ट्रॉन होंगे। अगर मैं इसकी बात करूँ, फाइव, एल बराबर थ्री क्या होता है? S P D F zero one two three, यानी कि फाइव एफ़ हो जाएगा। और आपको ही पता है एफ़ के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन? फोर्टीन इलेक्ट्रॉन। एफ़ के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? फोर्टीन इलेक्ट्रॉन होते हैं। ठीक है भैया? <clears throat> ठीक है, ओके। बारहवां नंबर सवाल, एन बराबर फोर, एल बराबर ज़ीरो, एम बराबर ज़ीरो, ओके। तेरहवां नंबर एन बराबर फोर, एल बराबर वन, एम बराबर तेरहवां नंबर। एन बराबर फोर, एल बराबर वन, एम बराबर माइनस वन। चौदहवां सवाल, एन बराबर फोर, एल बराबर वन, एम बराबर प्लस माइनस। बेटा जैसे ही आपको ये नंबर लिखेगा आपको ढूंढना पड़ेगा, ये बुर्ज खलीफा की बात तो नहीं कर रहा है, या सिर्फ़ बुर्ज खलीफा पे जो फ्लोर है उनकी बात तो नहीं कर रहा है, कि रूम की बात कर रहा है। रूम के अंदर दो लोग होते हैं, अब एक फ्लोर पे ढेर सारे रूम हो सकते हैं। उसी प्रकार जैसे ही फोर और एन और एल को मिलाया तो फोर एस बन गया, तो एम की वैल्यू ज़ीरो तो होनी ही होनी है, एम की वैल्यू ज़ीरो तो होनी ही होनी है। तुमने कहा सर दस करो, दो इलेक्ट्रॉन, ठीक है भैया। जैसे ही मैंने एन और एल को मिलाया फोर पी हो गया, फिर हमने कहा एम भी दिया है, यानी कि पर्टिकुलर बोलना चाह रहा है कि ये फोर पी जेड है। क्या है? फोर पी जेड है, और फोर पी जेड एक ऑर्बिटल है, फोर पी जेड एक ऑर्बिटल्स है, ये सारे ऑर्बिटल हैं, और ऑर्बिटल के अंदर सिर्फ़ और सिर्फ़ दो ही इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। ऑर्बिटल्स के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं? दो इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। मेरे भाई, मेरे भाई, मेरे बाबू, क्या यहाँ पे मैं लिख दूँ सिर्फ़ और सिर्फ़ दो इलेक्ट्रॉन होंगे? क्या मेरे भैया लिख दूँ सिर्फ़ दो इलेक्ट्रॉन होंगे? बिल्कुल सही बात। अब कान खोल के सुनना, फोर पी माइनस वन है, या तो फोर पी एक्स होगा या फोर पी वाई होगा। अरे भाई माइनस वन दिया है, या तो ये लिखोगे या तो वो लिखोगे। फोर से फोर आ गया, एल बराबर वन से पी आ गया। एम दिया है, एम की वैल्यू माइनस वन दिया। तुमने कहा यार पी एक्स में भी है, पी वाई में भी माइनस वन, कौन सा लेंगे? हमने कहा कोई भी एक ले लो, कोई भी एक ले लो मेरे भाई। अगर तुमने कोई भी एक ले लिया है तो ले लो, और दोनों में ही दो दो इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं क्योंकि ऑर्बिटल्स हैं, क्योंकि ऑर्बिटल हैं तो ऑर्बिटल में दो दो इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा दो। चाहे ये ले लो चाहे वो ले लो, दोनों में दो दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो आंसर हो जाएगा दो। नीचे वाला ऊपर वाले से थोड़ा सा सिमिलर है सवाल, यहाँ पे हो जाएगा four P X and four P Y. तुमने कहा ये कौन सी बात कर दी आपने सर, ये गलत बात है, हम नहीं मानेंगे। अरे भैया तुम्हें मानना पड़ेगा। यहाँ पे m की वैल्यू प्लस माइनस वन रखा है, यानी कि m की वैल्यू प्लस माइनस वन का मतलब हो गया कि दो ऑर्बिटल होंगे। अरे p के अंदर दो ऑर्बिटल होंगे जिनकी वैल्यू प्लस माइनस वन है, और बेटा अगर एक, एक का प्लस वन है तो दूसरे का माइनस वन होगा, यानी कि प्लस माइनस वन होने की वजह से दोनों ऑर्बिटल आएँगे और दोनों ऑर्बिटल में दो दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा? चार हो जाएगा। बहुत खूबसूरत बात बोल रहा हूँ, देख लो, न जाने कितने एग्जाम में ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और आगे भी पूछे जाएँगे, न जाने कितने एग्जाम में पूछे जाते हैं और पूछे जाएँगे। क्या मेरी बात समझ में आई? सिर्फ माइनस वन है, सिर्फ प्लस वन होता तो आंसर दो होगा। यहाँ पे प्लस माइनस वन दोनों है, यानी कि दो दो ऑर्बिटल्स की बात कर रहे हैं, इसलिए एंड लिखेंगे। क्या लिखेंगे? एंड लिखेंगे। जो बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं उनको पीछे का याद नहीं है, पहले जाओ याद करो, याद करके फिर आओ, पता चलना चाहिए एन बराबर फोर किसके लिए है, एल बराबर जीरो किसके लिए है, एल बराबर वन किसके लिए है, एम बराबर जीरो किसके लिए है। बेटा एन डिसाइड करेगा कि एल क्या होगा और एल डिसाइड करेगा कि एम क्या होगा। कभी भी एल की वैल्यू वन लिखी हो तो एम की वैल्यू प्लस माइनस फाइव नहीं हो सकता मेरे भाई, क्योंकि जो एम की वैल्यू है वो माइनस एल से प्लस एल ही हो सकता है, माइनस एल से प्लस एल ही हो सकता है। Are you getting my point और नॉट? क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं आप लोग? चलिए बेहतरीन सवाल करवाता हूँ। जैसे एन बराबर फोर एम बराबर जीरो, बहुत ही खूबसूरत सवाल। अब देखो नंबर मैं लिखते लिखते भूल जाऊँगा, फिर भी मैं देख लेता हूँ जहाँ तक समझ में आएगा। चौदह हो गया, ये पंद्रह नंबर सवाल, फिफ्टीन नंबर सवाल।
सोलह। एन बराबर और एस बराबर प्लस हाफ़। सेवनटीन और एन बराबर थ्री, एल बराबर वन, एस बराबर प्लस माइनस कुछ भी लिख दो, माइनस हाफ़ लिख दो, माइनस हाफ़। एन बराबर थ्री, एम बराबर ज़ीरो, एस बराबर एस की वैल्यू आने का मतलब क्या है, ध्यान से समझ लो। इसका मतलब एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं तो एस की वैल्यू एक की प्लस हाफ़ होती है, एक की माइनस हाफ़ होती है। अगर एस की वैल्यू सिर्फ़ माइनस हाफ़ है, यानी कि सिर्फ़ एक एक इलेक्ट्रॉन होंगे, सारे ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, एक एक इलेक्ट्रॉन होंगे। Up spin down spin, up spin down spin, यानी कि सब में अप अप भरे गए होंगे, डाउन नहीं भरा हो गया होगा। हमने कहा कैसी बात कर रहे हो सर, <coughs> कैसी बात कर रहे हो। एन बराबर फोर है, एम बराबर ज़ीरो है, एल नहीं दिया है, तो एम बराबर ज़ीरो है तो हमने कहा यार पॉसिबिलिटी क्या क्या हो सकती है। हमने कहा एल बराबर zero one two three, three लिख लो, ठीक, छोटा हो जाएगा सवाल। तो एल की वैल्यू हो जाएगी ज़ीरो वन टू, ठीक है भैया। अब इनमें देखो एम की वैल्यू ज़ीरो किस किस की होती है, थ्री एस की होती है ज़ीरो, और जब ये थ्री पी बनाओगे तो थ्री पी जेड की ज़ीरो होती है, जब ये थ्री डी बनाओगे तो एम बराबर ज़ीरो भी तो लिखोगे, थ्री डी जेड स्क्वायर की होती है। मेरे भाई एन बराबर तीन में क्या क्या हो सकते हैं, three S three P three D हो सकते हैं, लेकिन एम बराबर ज़ीरो किस किस का है, थ्री एस का, थ्री पी में सिर्फ़ थ्री पी जेड का और थ्री डी में सिर्फ़ थ्री डी जेड स्क्वायर का। मेरे भाई कान खोल के सुन लो मेरी बात, क्या मैं बोल रहा हूँ मेरे भाई, एन बराबर थ्री में एम बराबर ज़ीरो किस किस का है, तो एन बराबर थ्री में कौन कौन से सबसेल हैं, थ्री एस है, थ्री पी है, थ्री डी है, और थ्री एस में थ्री एस का एम ज़ीरो होता है तो चलेगा, थ्री पी जेड का एम ज़ीरो होता है तो चलेगा मेरे भाई, और थ्री डी जेड स्क्वायर का एम ज़ीरो होता है तो वो भी चलेगा मेरे भाई। यानी कि यानी कि ये सारे ऑर्बिटल्स हैं, सारे ऑर्बिटल्स हैं, तो सारे ऑर्बिटल्स में कितने कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो दो दो दो। कुछ लोग नीचे वाला भी दो गिन रहे होंगे, मारेंगे एक घंटा आप, इसका नाम है थ्री डी जेड स्क्वायर, ये नाम है जेड स्क्वायर, ये ना सोचो कि ये भी दो इलेक्ट्रॉन है। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा दो प्लस दो प्लस दो बराबर छह हो जाएगा। अगर मेरी बात करें मेरे भाई, इसमें टोटल इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? बत्तीस इलेक्ट्रॉन होंगे। कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? बत्तीस इलेक्ट्रॉन होंगे। जो सोलह होंगे, वो उनका एस प्लस हाफ़ होगा और जो सोलह दूसरे वाले होंगे, उनका एस माइनस हाफ़ होगा। ये दिमाग में बैठा लो। किसी सेल में अगर मैं बोलता हूँ कि 32 इलेक्ट्रॉन हैं तो बेटा 16 अप स्पिन होंगे 16 डाउन स्पिन होंगे। किसी एक को प्लस हाफ़ बोलोगे तो दूसरे को माइनस हाफ़ बोलना पड़ेगा। यानी कि अगर आपसे कोई पूछता है सिर्फ़ प्लस हाफ़, सिर्फ़ प्लस हाफ़, सिर्फ़ माइनस हाफ़ तो आंसर क्या होगा? आंसर 16 होगा मेरे भाई, आंसर 16 होगा। अगर s बराबर प्लस माइनस हाफ़ पूछता तो आंसर 32 होता। आंसर क्या होता? 32 होता। अब और दिमाग में बात करते हैं। जैसे मैंने इनको मिलाया तो थ्री पी आ गया। क्या आ गया? थ्री पी आ गया। लेकिन मेरे भाई थ्री पी में कितने ऑर्बिटल्स हैं? तीन ऑर्बिटल्स हैं। तो ध्यान से समझ लेना एक एक इलेक्ट्रॉन भर दो एक एक इलेक्ट्रॉन भर दो, क्योंकि दोनों नहीं भर सकते हो। अब तुमने कहा, सर अप स्पिन वाले को माइनस हाफ़ ले लो, कोई भी वैल्यू ले सकते हो। अप वाले को माइनस हाफ़ ले लो, प्लस हाफ़ ले लो, बस किसी एक को तुमने ऊपर वाले को प्लस हाफ़ ले लिया है तो नीचे वाले को माइनस हाफ़ लेना पड़ेगा। इसको माइनस हाफ़ ले लोगे तो नीचे वाले को प्लस हाफ़ लेना पड़ेगा। यानी कि इसका आंसर कितने हो जाएँगे? तीन हो जाएगा। अगर s बराबर माइनस हाफ़ ना होता तब तो थ्री पी में छह इलेक्ट्रॉन होते थे, लेकिन s बराबर माइनस हाफ़ या सिर्फ़ प्लस हाफ़ लिखा होगा तो सिर्फ़ तीन इलेक्ट्रॉन भरोगे। कितने इलेक्ट्रॉन भरोगे? तीन इलेक्ट्रॉन भरोगे मेरे भाई। क्या मेरी बात समझ में आ रही है क्या? आपको मैं गारंटी देता हूँ इतना अच्छे से क्लियरिटी आपको नहीं मिलेगा। बस आपको एन एल एम एस अभी भी याद कर लो, मौका है। मैं कहता हूँ जिनको समझ में नहीं आए अभी जाओ, तुरंत याद करके आओ, तभी तुम कर पाओगे कुछ। एन बराबर थ्री एम बराबर ज़ीरो, ध्यान रखना, तो थ्री एस हो जाएगा, थ्री पी हो जाएगा, थ्री डी हो जाएगा, क्योंकि बेटा एल की वैल्यू क्या है? ज़ीरो। अब एस बराबर माइनस हाफ़ है, यानी कि एस में एक इलेक्ट्रॉन भरोगे, पी में तीन भरोगे, डी में पाँच भरोगे, आंसर कितने हो जाएँगे? आंसर नाइन हो जाएँगे। तुमने कहा ऐसे कैसे किया सर? अरे यार एन बराबर थ्री एम बराबर ज़ीरो में देखो निकाला था, three S three P three D three D Z होता है, एक एक ऑर्बिटल हो गए। अरे एक एक ऑर्बिटल हुए कि नहीं हुए? <coughs> गलत हो गया, ठीक, अब सही है। अच्छा हुआ मैंने चेक कर लिया, नहीं तो फिर बेइज्जती हो जाती। और क्या यार, अरे ऑर्बिटल्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना, three S three P three D Z square. अब सोचो उसमें दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक प्लस हाफ़ एक माइनस हाफ़। एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक प्लस हाफ़ एक माइनस हाफ़। इसको चाहिए माइनस हाफ़, तो इसमें से आएगा एक इलेक्ट्रॉन, इसमें से आएगा एक इलेक्ट्रॉन। आंसर कितने हो जाएँगे? अब सही है रे बाबा, कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे? तीन हो जाएँगे। कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे? <clears throat> तीन हो जाएँगे। क्या मेरी बात समझ में आई क्या? क्या मेरी बात समझ में आई क्या भैया? क्या मेरी बात समझ में आई क्या? कर लोगे कि नहीं कर लोगे ऐसे सवाल? क्या ऐसे सवाल कर लोगे? ठीक है सर, आओ। मैंने बोला इन कैल्शियम, कैल्शियम होता है one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two. ठीक है। In calcium find maximum electron, सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस, एन बराबर फोर, बीस, एन बराबर फाइव, <clears throat> इक्कीस, एन बराबर सिक्स, बाईस, एन बराबर थ्री, तेईस, एन बराबर थ्री, एल बराबर वन, चौबीस, एन बराबर थ्री, एल बराबर टू, पच्चीस, एन बराबर टू, एल बराबर वन, छब्बीस, एल बराबर ज़ीरो, सत्ताईस, एम बराबर ज़ीरो। तो मुझे सोचोगे कि क्या सटिया गया है हो सर, कितना सवाल कराओगे सर? आप देखते जाओ, दो ढाई सौ सवाल हो जाएँगे इसी लेक्चर में। ठीक है भैया, आराम से मोहब्बत से देखते जाना। ठीक है भैया, नंबर डालता नहीं हूँ क्योंकि घबराहट होती है। कई बार देखो तो कहते हैं लोग घबराते हैं, इतना सवाल कराऊँगा तुम्हें कहीं से करने की जरूरत नहीं है। और आपको जो ले आया हूं क्वेश्चन होमवर्क में दूंगा, आप जाके करना। डीपीपी तो आप करोगे, उसको भी करना। <clears throat> तुमने कहा सर निकालना क्या, हमने कहा ऊपर दिया निकाल दो। एन बराबर फोर कौन से हैं? सिर्फ फोर एस टू है, तो आंसर क्या हो जाएगा? दो इलेक्ट्रॉन। एन बराबर फाइव है ही नहीं, अरे एन बराबर फाइव है ही नहीं मेरे भाई, तो जीरो हो जाएगा। एन बराबर सिक्स भी नहीं है। एन बराबर थ्री है क्या? बिल्कुल है। कौन कौन से? थ्री एस टू है, थ्री पी सिक्स है, तो आंसर क्या हो जाएगा? आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। एन बराबर थ्री एल बराबर वन, यानी कि ये मिल गया थ्री पी, अरे एन बराबर थ्री एल बराबर वन को बोलते हैं थ्री पी, और थ्री पी में कितना इलेक्ट्रॉन? छह, तो आंसर क्या हो जाएगा? छह हो जाएगा। एन बराबर थ्री एल बराबर दो, ये मिलेंगे तो क्या बनाएँगे? थ्री डी ऑर्बिटल। ये तो पता होना चाहिए ना कि थ्री डी ऑर्बिटल, और थ्री डी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन वहाँ पे है नहीं, तो यहाँ इसका आंसर ज़ीरो हो जाएगा। एन बराबर टू एल बराबर वन, एन बराबर टू एल बराबर वन, टू पी हो जाएगा, इसमें आंसर छह हो जाएगा। क्या हो जाएगा? छह हो जाएगा। एल बराबर ज़ीरो, एल बराबर ज़ीरो किसका होता है? एस ऑर्बिटल के लिए होता है, एस सबसेल के लिए होता है। किसके लिए? एस सबसेल के लिए होता है एल बराबर ज़ीरो। आराम से ध्यान से समझना। One S, two S, three S, four S, कौन कौन से? One S, two S, three S, four S, दो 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 दो, कितने हो गए? आठ। आपसे बोलना कि कैल्शियम में जिनका एल बराबर ज़ीरो है उनके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? आंसर है आठ। चलो भाई, सॉरी, लास्ट वाला सवाल करो। तुमने कहा एम बराबर ज़ीरो किस किस के अंदर होता है? हमने कहा प्योर एस ऑर्बिटल और प्योर जेड ऑर्बिटल के अंदर। तुमने कहा ऐसा है, one S, two S, three S, four S, इनके लिए एम की वैल्यू ज़ीरो होगी और टू पी जेड के लिए ज़ीरो होगी और थ्री पी जेड के लिए ज़ीरो होगी। बिल्कुल सही बात। पी के अंदर तीन ऑर्बिटल हैं, P Z, P X, P Y बेटा, और छह छह इलेक्ट्रॉन भरे हैं, तो इलेक्ट्रॉन कैसे भरा जाएगा? देखो वन एस के अंदर दो हैं, वहाँ से देख के भर रहा हूँ। <coughs> टू पी सिक्स है, यानी दो दो इलेक्ट्रॉन होंगे, तो दो इसमें दो इसमें। अरे P X, P Y, P Z में दो दो इलेक्ट्रॉन होंगे, तभी तो टू पी सिक्स लिख रहे हो ना मेरे भाई। क्या मेरी बात समझ में आई क्या? तो आंसर क्या हो जाएगा? बारह, आठ चार बारह। क्या मेरी बात समझ में आई क्या? क्या मेरी बात समझ में आई क्या भैया? <clears throat> मेरे प्यारे बच्चों, क्या मेरी बात समझ में आ गई है आप लोगों को? अगर ये बात समझ में आई जाएगी, कल और हार्ड हार्ड क्वेश्चन करवाऊँगा, कल और हार्ड हार्ड क्वेश्चन करवाऊँगा, ठीक है भैया? चलें? अरे चलें क्या मेरे भाई, चलें क्या मेरे भाई? सत्ताईस, अट्ठाईस, find all quantum number, quantum number of last electron of sodium. ठीक है भाई। <clears throat> ये क्या कर रहा हूँ मैं, चार सवाल बना रहा हूँ। उनतीस, तीस, इकतीस। Find all quantum number of last electron of, वो सोडियम था तो अरे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नहीं याद होगा तो मैं लिख दूँगा, ठीक। <coughs> ऑफ किसका बोल दूं, of manganese, last electron of chlorine, last electron of nitrogen. <coughs> Sodium का आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे, 11 होता है तो हो जाएगा one S two, two S two, two P six, three S one. करो, लास्ट इलेक्ट्रॉन कहाँ है, थ्री एस वन में। मैग्नीज का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मैं बता दे रहा हूं, 25 होता है, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, और ये आपने पढ़ा है नाइन टेंथ में, four S two, three D five. Chlorine का होता है 17, तो कैसे लिखोगे, one S two, two S two, two P six, three S two, three P five. इसका होता है नाइट्रोजन, कितने, नाइट्रोजन 7 होता है, 5, one S two, two S two, two P three. याद रखना बेटा, इसका थ्री एस वन है, क्या है, थ्री एस वन है, तो एन की वैल्यू कितनी है, 3 है, एल की वैल्यू कितनी है, 0 है, एम की वैल्यू 0 है, एस की वैल्यू क्या है, चाहे प्लस हाफ होगा चाहे माइनस हाफ होगा, कोई टेंशन नहीं, एस बराबर चाहे प्लस हाफ चाहे माइनस हाफ। तुमने कहा इतना सिंपल है, बिल्कुल इतना सिंपल। थ्री डी फाइव है, ध्यान से समझना, अच्छे अच्छों के पसीने छूट जाते हैं बेटा। तो एन की वैल्यू क्या है, 3 है, टी है तो एल की वैल्यू 2 है, एम की वैल्यू क्या होगी बेटा, लास्ट इलेक्ट्रॉन किसी भी डी में जा सकता है, यानी कि एम की वैल्यू कुछ भी हो सकती है। कान खोल के सुन लो, जो लास्ट इलेक्ट्रॉन है वो किसी भी डब्बे में जा सकता है, पहला इलेक्ट्रॉन किसी भी डब्बे में जा सकता है, तो आप फिक्स नहीं कर सकते हो कि लास्ट वाले डब्बे का नाम यह है, गलत है वो कॉन्सेप्ट। यानी कि डी किसी भी ऑर्बिटल में जा सकता है, जब डी किसी भी ऑर्बिटल में जा सकता है <clears throat> थ्री डी फाइव कैसे होगा, ऐसे होगा, 2 3 4 5।
ये सारे डब्बे आइडेंटिकल हैं, पांचवा इलेक्ट्रॉन डी में किसी भी ऑर्बिटल में जा सकता है, तो इसकी वैल्यू प्लस टू हो सकती है, माइनस टू हो सकती है, प्लस वन हो सकती है, माइनस वन हो सकती है, जीरो हो सकती है, और एस की वैल्यू चाहे प्लस हो सकती है चाहे माइनस हाफ हो सकती है। क्या खूबसूरत। तो इसी प्रकार इसको भी कर लेना, ठीक है, इसी प्रकार इसको भी कर लेना। यहाँ पे पांचवा इलेक्ट्रॉन है पी में, पांचवा इलेक्ट्रॉन किसी में जा सकता है और पी में तीसरा इलेक्ट्रॉन भी किसी में जा सकता, कोई फिक्स नहीं है रे भाई, कोई भी फिक्स नहीं है। कान खोल के सुन लो, कोई भी फिक्स नहीं है। क्या मेरी बात समझ में आई? आ गई भैया। इकतीस। Which of the following orbital is possible? ठीक है भैया, इकतीस थे, बत्तीस, पैंतीस, तीस, पैंतीस, छत्तीस, तीस, तीस, चालीस, चालीस, इकतालीस, बयालीस, तिरालीस, चौवालीस, one S, one P, one D, two D, three D, three F, four G, four F, five D, two H, four H, four F, five G, six H. <clears throat> कैसे करोगे? नंबर जब से भी डाल रहा हूं आप ध्यान समझो यार, जो एन की वैल्यू होती है ना, जो एन की वैल्यू होती है वो ग्रेटर देन एल होती है। मैंने कहा सही बात। और जो एल होता है वो जीरो से एन माइनस वन होता है, सही बात। बस निकाल लो। यहां पे एन की वैल्यू वन है और एल की वैल्यू जीरो है। यहां पे एन की वैल्यू वन है और एल की वैल्यू वन है। यहां पे एन की वैल्यू वन है, एल की वैल्यू दो है, और यहां पे एन की वैल्यू दो है, एल की वैल्यू दो है। पहले निकालने दो। थ्री है तो एन की वैल्यू थ्री है, डी है तो एल की वैल्यू दो है। यहाँ पे एन बराबर थ्री है, एल बराबर थ्री है, क्योंकि एस पी डी एफ, ठीक है, zero one two three. N की वैल्यू फोर है, एल की वैल्यू भी फोर है, एन की वैल्यू फोर है, एल की वैल्यू थ्री है।
एन की वैल्यू फाइव है, एल की वैल्यू टू है। मक्खन बना दूँगा, मैंने वादा किया है। एन की वैल्यू टू है तो एल की वैल्यू क्या होगी? S P D F G H पाँच। एन बराबर फोर है और एल बराबर भी फोर है। अरे एल बराबर पाँच, एन बराबर फोर है, एल बराबर थ्री है, एन बराबर फाइव है, एल बराबर फोर है। S S P D F G, ठीक है। एन बराबर सिक्स है, एल बराबर <clears throat> चलो मैं तुम्हें मौका देता हूँ, बताओ क्या आंसर होना चाहिए। क्या जहाँ जहाँ एन और एल की वैल्यू बराबर है, जहाँ जहाँ एल की वैल्यू बड़ी है, वहाँ वहाँ पॉसिबल नहीं होगा। इसलिए आपने कभी भी वन पी नहीं देखा होगा, यानी कि पहले सेल में सिर्फ वन एस होगा, दूसरे सेल में टू एस और टी टू पी होगा। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है मेरे भाई? बिल्कुल सही बात समझ में आ रही है। ये पॉसिबल है, ये पॉसिबल नहीं है, ये भी पॉसिबल नहीं है, ये भी पॉसिबल नहीं है, ये पॉसिबल है, ये पॉसिबल नहीं है, ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि बराबर है। ये पॉसिबल है, ये पॉसिबल फाइव डी बिल्कुल है पॉसिबल, ये पॉसिबल नहीं है, ये पॉसिबल नहीं है, ये पॉसिबल है। तो फोर एफ दो दो बार हो, कोई बात नहीं। ये भी पॉसिबल है, ये भी पॉसिबल है। यानी कि कभी भी पूछा जाए आपसे कि कोई भी ऑर्बिटल या किसी भी सबसेल के बारे में देके पूछा जाए क्या ये पॉसिबल है, तो याद रखना पहले सेल में एक ऑर्बिटल होता वन एस, दूसरे वाले में टू एस टू पी, तीसरे वाले में थ्री एस थ्री पी। और कैसे याद रखोगे <coughs> बता दे रहा हूं, इधर देखो, वन एस रहेगा, दूसरे वाले में टू एस टू पी रहेगा, तीसरे वाले में three S three P three D रहेगा, four S four P four D four F रहेगा, पांचवें में five S five P five D five F five G रहेगा, that's one. यानी कि एस एग्जिस्ट करेगा वन से, पी एग्जिस्ट करेगा टू से, डी एग्जिस्ट करेगा थ्री से, ये फोर से, ये फाइव से। उम्मीद करता हूं समझ में आ रहा होगा। पहले सेल में एक ऑर्बिटल वन एस, दूसरे सेल में दो, टू एस और टू पी, टू एस और टू पी, ये सब सेल हैं, ये सब सेल है, ये सब सेल है मेरे भाई, सब सेल, सब सेल, सब।
आप ध्यान से देख लो, फिर आगे बढ़। ठीक है, आपसे सवाल पूछा जाएगा, which of the following pair of quantum number is not permissible या पॉसिबल लिख देता हूं, पॉसिबल। आपको कमेंट देना, ठीक। N L M N L M S, यहाँ कमेंट देना, ध्यान से देख लो, N L M S comment, ठीक है भैया, ओके। टेंशन मत लो, ढेर सारा बनाएंगे। चले भाई, four zero zero four zero one plus minus half, four one two plus minus half, three two four plus minus half, four three two one, minus four minus three minus two plus minus two three one one plus minus. ठीक है भैया, तो इतना करो, एक मिनट आ रहा हूं मैं। चलो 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 चलो, hello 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 hello, करो भाई फटाक से। Hello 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 hello, बाबू बाबू ने खाना खा लिया, मैंने अभी नहीं खाया है। चलो आओ, ये सेट दे रखे हैं, ठीक, फटाफट करो, समय नहीं है हमारा भाई, मैंने बोला था ना बहुत सवाल करवाऊंगा, पागल हो जाओगे। पागल नहीं मतलब ठीक है। थ्री फोर्टी फाइव तक हो गया था। Forty six, forty seven, forty eight, forty nine, fifty, fifty one, fifty two, करो भाई। Fifty three, fifty four, fifty five, fifty six, fifty seven, fifty eight, fifty. ये हर एक सवाल को मैं एक सवाल मान रहा हूँ। चलो। एन की वैल्यू फोर है तो एल की वैल्यू ज़ीरो हो सकती है, और एल की वैल्यू ज़ीरो है तो एम की वैल्यू भी ज़ीरो हो सकती है, लेकिन एस ज़ीरो नहीं हो सकता है। एन की वैल्यू फोर हो सकती है, बिल्कुल इंटीजर होता है। एल की वैल्यू ज़ीरो हो सकती है, अगर ये फोर है तो बिल्कुल हो सकता है, लेकिन एम की वैल्यू वन नहीं हो सकती। अगर एल की वैल्यू ज़ीरो है तो एम की वैल्यू ज़ीरो हो सकती है, वन नहीं हो सकती, यानी कि ये पॉसिबल नहीं है। फोर वन टू, फोर है तो एल वन हो सकता, लेकिन एम दो नहीं हो सकता। थ्री टू फोर, अगर एन तीन है तो एल दो हो सकता, लेकिन एम चार नहीं हो सकता। Are you getting my point? वो जो मैंने स्टार्टिंग चारों क्वांटम नंबर के डायग्राम नहीं बनाया, उसको बार बार देखो, उसको लिख के चिपका लो, जीवन भर के लिए हो जाएगा। याद रखना दो सवाल फिक्स हैं। चार तीन दो एक पॉसिबल नहीं, प्लस माइनस हाफ। आप रेफरेंस को बताओ, हमारा रेफरेंस वो प्लस माइनस हाफ है। इसमें कुछ लोग कह सकते हैं कि प्लस माइनस वन भी ले सकते हैं, नहीं, जो रेफरेंस लिया गया वो प्लस माइनस हाफ लिया गया, ठीक है ना, ठीक है भाई। अच्छा चलो माइनस टू कर दिया, माइनस थ्री कर दिया, क्या कर दिया, माइनस थ्री कर दिया, पॉसिबल नहीं। माइनस फोर माइनस थ्री, पहली बात तो एन निगेटिव हो ही नहीं सकता। एन और एल निगेटिव कभी नहीं हो सकते, एन और एल निगेटिव कभी नहीं हो सकते। दो है तो ये तीन नहीं हो सकता, ये निगेटिव कभी नहीं हो सकता। तीन है, एल कभी भी इंटीजर होगा, इंटीजर होगा हमेशा, हाफ नहीं हो सकता। एन कभी भी फ्रैक्शन में नहीं हो सकता, पॉसिबल ही नहीं है। चार से बड़ा चार से बड़ा पांच है, यानी एन से बड़ा एल हो ही नहीं सकता।
थ्री, टू से थ्री है, नहीं हो सकता। एक दो तीन है, बिल्कुल नहीं हो सकता। Three zero zero plus half हो सकता है। एन इंटीजर होना चाहिए, ठीक है ना, one two three four five six ऐसे करके। जो एल है वो एन पे डिपेंड करेगा, तो बड़ा नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, जीरो से एन माइनस वन के बीच में होना चाहिए। देख लो मेरे भाई, चलो भाई, ओके। अगला सवाल, ऑर्बिटल्स एन एल एम क्या बतानी है, <clears throat> ध्यान से देख लो। यहां मैं ऑर्बिटल दूंगा, ठीक, आपको एन एल एम एस बताना, क्या बताना है, एन एल एम एस बताना, ठीक है भैया। चलो, four S five P D four P X five P Z T D T D T D Z square four P Y. बस एक सेकंड भैया, T D X square minus Y square, T D Y Z, four D X Y, five P X, three S, two P Z.
और four D four D number नहीं लिख पाऊँगा। एक, दो, चार, पाँच, सात, चौदह। चौदह हो गए तो यानी कि इक्यावन और चौदह कितने होते हैं? इक्यावन, चौदह, पैंसठ। पैंसठ नंबर। ठीक है भैया? आइए। आराम से। फोर एस है तो एन की वैल्यू फोर है। एस है तो एल की वैल्यू ज़ीरो होगी और एम की वैल्यू ज़ीरो होती है। एस सभी का प्लस माइनस हाफ़ ही होगा। एस सभी का प्लस माइनस हाफ़ होगा तो लिखने की ज़रूरत नहीं है, वो मैंने एक बार में लिख दी। एन की वैल्यू फाइव है, दिख रहा है। पी है तो एल की वैल्यू वन होगी क्योंकि एस पी डी एफ़ होता है, ठीक है भैया। पी की वैल्यू वन होगी। अब बेटा पी लिखा है, पी लिखा है यानी कि एम की तीन वैल्यू पॉसिबल है, क्या क्या? Plus one, minus one, zero. M की तीन वैल्यू पॉसिबल भैया। थ्री डी है तो एन की वैल्यू तीन, एल की वैल्यू दो, एम की वैल्यू कितनी पॉसिबल है? पाँच, माइनस दो, minus one, zero, plus one, plus दो, पाँच वैल्यू पॉसिबल है भाई। फोर पी एक्स है तो फोर हो जाएगा, एन पी है तो एल की वैल्यू वन होगी, एक्स है तो एम की वैल्यू क्या होगा? चाहे माइनस वन होगा, चाहे एम की वैल्यू प्लस वन होगा, <coughs> एक ही होगा कोई, चाहे माइनस वन होगा चाहे प्लस वन होगा, लेकिन होगा एक ही, ठीक है ना भैया। फाइव पी जेड है तो फाइव हो जाएगा, पी की वैल्यू है तो एल की वैल्यू वन हो जाएगी। पी जेड है, जेड के लिए एम की वैल्यू क्या होती है? ज़ीरो होती है, और एस की वैल्यू आपको पता है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? लग रहा मुझे। थ्री डी जेड स्क्वायर है, एन की वैल्यू थ्री, एल की वैल्यू डी है तो दो होगी, ज़ीरो होगा कब एस के लिए, वन होगा कब पी के लिए, दो होगा कब डी के लिए, तो दो। डी जेड स्क्वायर है तो एम की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। फोर पी वाई है यानी कि फोर वन वाई है तो एक्स वाई के लिए माइनस वन होती है, तो चाहे माइनस वन होगी या फिर चाहे प्लस वन होगी। क्या खूबसूरत बात बताई। बावन तिरपन चौवन पचपन क्या हो जाएगा अट्ठावन। चलो भाई हाँ मेरे भाई, three D x square, N की वैल्यू थ्री, एन की वैल्यू तो देखते ही पता चल जाएगा, डी है तो दो, एम की वैल्यू क्या होगी? एम की वैल्यू चाहे प्लस टू होगी चाहे माइनस टू होगी, और एस की वैल्यू तो सभी में प्लस माइनस हाफ़ ही होगी।
थ्री डी वाई जेड है, एन की वैल्यू थ्री, एल की वैल्यू क्या हो जाएगी? टू हो जाएगी क्योंकि डी है। एम की वैल्यू क्या होगी? चाहे प्लस वन होगी या आर लिखेंगे, और प्लस वन और माइनस वन, पता है ना आपको डी वाई जेड के लिए। आपको भी पता चाहे प्लस वन होगा चाहे माइनस वन होगा, प्लस माइनस वन भी लिख दोगे तो कोई टेंशन नहीं। फोर डी एक्स वाई, तो फोर टू, एम की वैल्यू प्लस टू या फिर एम की value minus two. Five P X, five one P X है तो एम की वैल्यू चाहे प्लस वन या थ्री एस है three zero, two P Z है two one zero, P Z के लिए एम की वैल्यू जीरो होती है। फोर डी एक्स जेड है four D X Z, okay, यानी कि एम की वैल्यू चाहे माइनस वन होगी या एम की वैल्यू, तुम्हें बहुत आराम से समझ में आएगा, बस स्टार्टिंग के क्वांटम नंबर्स आराम से आते हैं। प्रिंसिपल, एजिमुथल और मैग्नेटिक और स्पिन। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर किसको बताता है? सेल को। किसको? सेल को, जिसे ऑर्बिट कहते हैं। ऑर्बिट ऑर्बिटल में फर्क है, ऑर्बिट बड़ा सा होता है। कल हम लोग डायग्राम और शेप बनाएंगे, कल हम लोग डायग्राम शेप बनाएंगे, नोट पढ़ेंगे और मोमेंटम पढ़ेंगे और बहुत सारी चीज़ें। Two S, three S, four S का स्ट्रक्चर कैसे होता है, नोट कैसे निकालते हैं, क्या है ऑर्बिटल्स, इलेक्ट्रॉन पाए जाने प्रोबेबिलिटी कितनी है। आज सिर्फ बात कर रहे हैं क्वांटम। ठीक है भैया, क्या इतनी बात समझ में आ गई है? मैं आपको होमवर्क दूंगा सवाल, ध्यान से समझना। एल और ऑर्बिटल एस छोड़, अब मैं एन दूंगा, एल दूंगा, एम दूंगा और आपको बताना है कि कौन सा ऑर्बिटल्स।
चलिए शुरू करिए। Three two four one five five four four five plus one. Four two. चलो भाई शुरू करो। चलो भाई बताओ फटाक से ही। पैंसठ पैंसठ छः कितना है? इकहत्तर नंबर। इतना कोई सवाल करवा देगा ना, बता देना मैं। स्ट्रांग कैसे होगा? स्ट्रांग कैसे होगा? सबसे पहले प्रिंसिपल क्वांटम नंबर याद करो, बराबर वन है, टू है, थ्री है, फोर है, क्या होता है। दूसरा एल बराबर ज़ीरो है तो कौन सा होगा, एल बराबर वन है तो कौन सा होगा, फलाना। तीसरा, कल मैं इस पे प्रैक्टिस कराऊँगा, परेशान मत हो। कल हम लोग पढ़ेंगे मोमेंटम और नोड पढ़ेंगे, ठीक है ना। उससे पहले इस पे सवाल करेंगे, कुछ सवाल मैं दे दे रहा हूँ, ये प्रैक्टिस कर लेना, इसी में से कुछ सवाल और करवा दो। Three zero zero four one zero four P Z, अरे एम की वैल्यू ज़ीरो तो फोर पी जेड होगा। Five two zero, five two तो फाइव डी शो कर गया, ज़ीरो शो कर गया, five D Z square. Five one minus one यानी कि फाइव पी एक्स या फिर फाइव पी वाई।
फाइव पी एक्स या फाइव पी वाई, क्योंकि पी एक्स और पी वाई दोनों की वैल्यू माइनस वन होती है, तो इनमें से कोई एक होगा, ये नहीं पता कौन सा होगा, लेकिन हाँ इतना पता कि एक होगा। अब दोनों लिखा है तो हो जाएगा फोर डी एक्स जेड या four D and four D Y Z. जो देखो प्योर एक्स वाई ऑर्बिटल नहीं है डी में, दो ही है, एक एक्स जेड है एक वाई जेड है, ठीक है भैया, उनका प्लस माइनस वन होता है। अब कह रहा है एम की वैल्यू प्लस, प्लस वन भी है माइनस वन भी है, यानी कि दो एम की वैल्यू दे रखी है। जब दो एम की वैल्यू दे रखी तो दो ऑर्बिटल आएँगे ना, दो ऑर्बिटल आएँगे, यहाँ पे एंड लगाएँगे, क्या लगाएँगे, एंड लगाएँगे। क्या मेरी बात समझ में आई? फोर दो है तो डी प्लस टू है, सिर्फ प्लस टू है, तो चाहे X square minus Y square होगा और चाहे एक्स वाई होगा, चाहे यानी कि और लगाएँगे, क्या लगाएँगे, और लगाएँगे। <clears throat> आओ आओ सवाल को थोड़ा सा और अच्छा बना। Five two plus one, five two से डी आ गया, प्लस वन से चाहे एक्स जेड होगा अथवा और चाहे वाई जेड होगा। फोर वन माइनस वन, अगर सोचो ये भी माइनस वन प्लस वन होता तो बेटा फोर वन से पी हो गया, फोर पी, अब प्लस वन माइनस वन दोनों है, तो यानी फोर पी एक्स एंड क्या लिखोगे, फोर पी वाई लिखोगे, फोर पी एक्स लिखोगे एंड फोर पी वाई लिखोगे। फोर टू प्लस वन है तो एन की वैल्यू टू है तो डी हो गया, यानी कि फोर डी हो गया, एक्स जेड हो जाएगा या फिर फोर डी वाई जेड हो जाएगा, क्योंकि एम की value plus one minus one इन्हीं दोनों में से एक की होती। इसका तो फोर एस बच्चा बच्चा जानता है। Five D Z square, five one, five P X and five P, कहाँ एंड लगाना है कहाँ और लगाना समझ में आया? जहां पे एम की वैल्यू सिर्फ एक वैल्यू दी हुई हो तो वो दो ऑर्बिटल को शो करता है, तो चाहे ये होंगे चाहे वो होंगे, चाहे फलाने होंगे चाहे ढमकाने। लेकिन मेरे भाई अगर दो वैल्यू दे रखी है तो ये भी होंगे और ये भी होंगे, ये भी होंगे और ये भी होंगे, लेकिन किसकी प्लस वन होगी किसकी माइनस वन होगी वो बता नहीं पाओगे। क्या मेरी बात समझ में आई? क्या क्या मेरी बात समझ में आई?
आप देखोगे तो एकदम मज़ा ही आ जाएगा, एकदम सवाल सवाल सवाल। भैया मैंने कहा, सर, मज़ा आ गया, सर, सवाल अब आप कराओ। आओ। कह रहा है calculate the value of N L M okay five S तो बेटा एन की वैल्यू फाइव एल की वैल्यू ज़ीरो एम की वैल्यू ज़ीरो और एस की value plus minus N L M five zero कह रहा कि कौन सा क्वांटम नंबर नॉट पॉसिबल है? टू वन ज़ीरो पॉसिबल है। थ्री टू ज़ीरो पॉसिबल है। टू थ्री ओहो हो हो एल की वैल्यू तीन से ज़्यादा होगी पॉसिबल नहीं है। फोर टू माइनस थ्री अरे एल बराबर दो है तो एम बराबर माइनस थ्री नहीं हो सकता रे भिड़ो। सी और डी <clears throat> क्या हो जाएँगे? सी और डी हो जाएँगे। एन बराबर थ्री है then which value of L is correct N बराबर थ्री है तो एल की वैल्यू क्या हो जाएगी? Zero one zero one two two zero से एन माइनस वन होता। देख रहे हो सवाल की खूबसूरती। <clears throat> इकहत्तर सवाल तो मैंने कराए ही हैं, कराए। और ऊपर से मैं ये भी करा रहा हूँ। चलो बहुत अच्छे मेरे भाई, उम्मीद करता हूँ तुम लोगों को अच्छा लगेगा। जिसको कंफ्यूजन होगा, फिर से बार बार बोल रहा हूँ क्वांटम नंबर सामने रख के याद कर डालो, लिखो और याद कर डालो। An electron is one of 4d orbital, which of the following orbital quantum numbers value is not possible? 4d orbital में है, ठीक है भैया। N बराबर फोर, एल बराबर दो, m बराबर minus plus two plus minus one zero possible है, एल बराबर वन पॉसिबल नहीं है, एल बराबर वन पॉसिबल नहीं, ऑप्शन क्या हो जाएगा बी। एल बराबर थ्री है, then type of subshell and number of p orbital. L बराबर थ्री, एल बराबर ज़ीरो है तो एस, एल बराबर वन है तो पी, एल बराबर टू है तो डी, एल बराबर थ्री है तो एफ सबसेल होगा। और एफ सबसेल में सात ऑर्बिटल होते हैं। कितने ऑर्बिटल होते हैं? सात ऑर्बिटल होते हैं। चौदह इलेक्ट्रॉन आता है। कितना इलेक्ट्रॉन? चौदह इलेक्ट्रॉन आता है। एल बराबर थ्री, तो लिखा then type of subshell and number of orbital possible है। अब आपको पता एफ है तो ये दोनों तो होंगे नहीं। अब four F five F number of orbital पूछा है तो फोर एफ भी पॉसिबल है, फाइव एफ भी पॉसिबल है, लेकिन नंबर ऑफ ऑर्बिटल कितने हैं? सेवन है, तो क्या हो जाएगा? फाइव एफ सेवन हो जाएगा। इसे पॉसिबिलिटी पूछा है कि type of subshell four F five F दोनों में पॉसिबल है, ठीक है। ऑर्बिटल लेकिन सात होते हैं, सात ऑर्बिटल चौदह इलेक्ट्रॉन, तो ऑर्बिटल पूछा इसलिए सी हो जाएगा।
ये कल बताऊँगा मैं। <clears throat> ठीक है, तो हटा दो, ये भी मैं कल बताऊँगा, ये भी कल बताऊँगा। <clears throat> लिखा the number of lobes in the d orbitals. <clears throat> D orbital में कितने लोब होते हैं बताओ भाई? चार लोब होते हैं। क्या होते हैं? चार लोब होते हैं, एक दो तीन चार। कितने लोब होते हैं? चार लोब होते हैं। Any F orbital can accommodate up to, F orbital कितने इलेक्ट्रॉन रख सकता है? चौदह इलेक्ट्रॉन रख सकता है। कितना? चौदह इलेक्ट्रॉन रख सकता है। एस दो पी छह डी दस। How many electrons can fit in the subshell for three P? अरे एन बराबर थ्री, एल बराबर वन, थ्री पी हो गया। इतना सवाल करा दिया ना, कोई भी सवाल करोगे ना ऐसे चुटकी में मिली सेकंड्स में हूँ, मिली सेकंड, वादा कर रहा हूँ मैं यार। अगर तुमने आज ये लेक्चर पढ़ के नहीं सीखा ना तो जीवन में तुम कभी नहीं सीखा। रीजन पढ़ ही नहीं, पढ़ा सब। थ्री पी कितने इलेक्ट्रॉन? छह। थ्री पी में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? छह ही होंगे। अरे पी सबसेल है तो छह ही हो गए। Maximum number of electrons in a subshell, N बराबर थ्री, एन बराबर फोर है और एल बराबर थ्री है, यानी कि फोर एफ बनेगा। क्या बनाएँगे? फोर एफ, और एफ में चौदह इलेक्ट्रॉन होते हैं। कितने होते हैं? चौदह इलेक्ट्रॉन। ये कल पढ़ेंगे, टोटल प्लेन कल पढ़ेंगे। ठीक है, बाकी होमवर्क दे रहा हूं, बाकी सब सिंपल सिंपल है। होमवर्क इसलिए नहीं दे रहा हूं, मैंने पहले से बोला था होमवर्क दूंगा। <clears throat> ये क्या है? होमवर्क। क्या है? ये भी क्या है? होमवर्क। ये भी क्या है? होमवर्क। ट्वेंटी परसेंट नहीं, लास्ट इलेक्ट्रॉन ऑफ एफई। ये भी इसमें तुम पॉसिबिलिटी देखोगे और उस पॉसिबिलिटी को उसमें से मैच कराओगे, जो मैच कर जाएगा वो सही है।
भैया। P atom find the number of pair, ठीक है, पी का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लेना, ये भी सही, ये भी सही है, ये भी सही, सही है, सही है। <clears throat> चलो इसको छोड़ दो, इसको कल मैं करवा दूँ, नए टाइप का सवाल। मैं बोला था ना कल तुम लोगों का रिस्पॉन्स अच्छा रहा, मैं अच्छे से करूँ। मैं चाहता तो ये सारे सवाल मैं करा देता, मेहनत ना करता, मुझे लिखने की जरूरत नहीं पड़ती। आप देख रहे होंगे मैंने तीस बत्तीस सवाल लेके आया था, लेकिन फिर भी मैंने लगभग पचहत्तर अस्सी सवाल लिखे हैं अपने हाथों से, नन्हे मुन्ने हाथों से। और दोस्तों अगर इसके बाद भी नहीं समझ में आ रहा है तो रुको जरा, सब्र करो, थोड़ा सा इंतजार करो, अभी यही नहीं, रुको इधर। <clears throat> आपको मैं स्टार्टिंग में बस चार प्लेस कह रहा हूं, याद कर लो बस। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर ये याद कर लो, ये देख लो, ये याद कर लो, ये देख लो, ये याद कर लो, बस। इतना याद करने से, इतना याद करने से मेरे भाई <clears throat> तुम्हारे सारे सवाल हो जाएंगे, तुम्हारे हर एक सवाल हो जाएंगे, सारे सवाल हो जाएंगे मेरे भाई, मेरे प्यारे बच्चों, तुम्हारे सारे सवाल हो जाएंगे। तो अगर समझ में आएगा तो रेटिंग भी अच्छा करिएगा, रेटिंग आप अच्छा करते हैं, thank you, शुक्रिया। और जो भी आपकी डिमांड है, नीचे बॉक्स में एक बॉक्स भरा होता है, उसमें आप लिख दिया करिए, ठीक है ना। जैसे जो पीडब्ल्यू टीम से डिमांड है वो लोग आपकी मैसेज देखेंगे, हम तक तो नहीं पहुंचेगा, हम तक तो तुम जहां कमेंट करते हो वहीं कर दो। और इसको देखना, आराम से समझना। अब इसी क्वांटम नंबर से रिलेटेड दो लेक्चर और चलेंगे, आपको बहुत मजा आएगा, फिफ्टी परसेंट सिलेबस खत्म हो जाएगा। फिर हम शुरू करेंगे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, जो डिस्कवरी अपने सिलेबस में नहीं है तो लोग पढ़ाते हैं लेकिन मैं नहीं पढ़ाता, और ना ही आपको पढ़ने की। ठीक है भैया, तो चलें, फिर मुलाकात होगी। चलें भाई, thank you, शुक्रिया। उम्मीद करता हूं मैंने पूरी ताकत लगा दी है, कंटेंट देखना, सवाल देखना, समझ में आ जाएगा। मेरी एक एक लैंग्वेज देखना, एक एक लैंग्वेज जो बोल। Thank you, शुक्रिया, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।